अब वैसे तो ये steady flow और Laminar flow में थोड़ा बहुत डिफरेंस है, लेकिन आप वो इंजीनियरिंग में जाके पढ़ोगे, क्योंकि आप NEET के स्टूडेंट हो, जो कि आप नहीं पढ़ोगे। आपने कभी देखा होगा ना कि जो चींटियां होती हैं कभी दीवार पर चढ़ रही हो तो एक लाइन से चल रही होती हैं। कभी आपने ऐसा नहीं देखा होगा कि भाई साहब एक चींटी मजे से उधर चल रही, दूसरी चींटी मजे से इधर चल रही। ना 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 ना। अब इन स्ट्रीम लाइंस में क्या हो रहा होगा? इन स्ट्रीम लाइंस में चल रहे होंगे लिक्विड के मॉलिक्यूल्स। क्या चल रहे होंगे? लिक्विड के मॉलिक्यूल्स चल रहे होंगे, ठीक है ना भाई साहब। ये देखो, ये जा रहा है, ये जा रहा है, ये जा रहा है। कि ये जो स्ट्रीम लाइंस हैं इनको आप एक तरह से ट्रैक समझो, रेसिंग ट्रैक। जैसे आप लोगों को पता है कि जब रेसिंग ट्रैक होते हैं तो उस पर जितने भी एथलीट्स दौड़ रहे होते हैं वो अपने ट्रैक को चेंज नहीं कर सकते।
हेलो मेरे प्यारे बच्चों, मेरा नाम है पवन और आज मैं आप सभी का स्वागत करता हूं RAFTAAR सीरीज के एक और अमेजिंग से lecture में, जो कि अपने पास Mechanical Properties of Fluids का lecture नंबर 3। बच्चों इससे पहले हम लोगों ने फ्लूइड स्टैटिक्स कर ली है, यानी कि हम लोगों ने उस फ्लूइड के बारे में बात कर ली है जो कि फ्लो नहीं कर रहा था। आज हम लोग जिस फ्लूइड के बारे में बात करने वाले हैं वो आ जाता है अपने पास फ्लूइड डायनेमिक्स के अंदर, यानी कि अपना फ्लूइड फ्लो कर रहा होगा, ठीक है ना, यानी कि एक जगह से दूसरी जगह बह के जा रहा होगा। समझ लग रही है बात? तो आज हम लोगों ने फ्लोइंग फ्लूइड्स के बारे में पढ़ना शुरू करना है। तो देखो अभी तक फ्लूइड स्टैटिक्स से हम लोगों ने क्या क्या देखा, हम लोगों ने प्रेशर देखा, हम लोगों ने पास्कल्स लॉ देखे, ठीक है, फिर हम लोगों ने हाइड्रोलिक लिफ्ट भी देखा था, उसका एप्लीकेशन पास्कल लॉ का। फिर मैंने आपको क्या बताया, आर्किमिडीज प्रिंसिपल बताया बताया था। फिर मैंने आपको एक्सेलरेटेड फ्लूइड के बारे में बताया था। तो आपने काफी चीजें हम लोगों ने कवर कर ली। अब अगर बात की जाए फ्लूइड डायनेमिक्स में, तो आज हम लोग क्या-क्या देखने वाले हैं। आज हम लोग देखने वाले हैं टाइप्स ऑफ फ्लो की फ्लूइड तो फ्लो करेगा लेकिन कौन-कौन से टाइप्स होते हैं। दूसरा Equation of Continuity, और तीसरा Bernoulli's principle and its application. ये तीन चीजें आज हम लोग देखकर जाएंगे। तो सबसे पहले बात की जाए हमारे पास टाइप्स ऑफ फ्लो की, तो टाइप्स ऑफ फ्लो में हमारे पास जो फ्लो आते हैं वो अपने पास दो टाइप के फ्लो हैं। एक तो होता है अपने पास Steady flow और दूसरा होता है अपने पास टर्ब्यूलेंट। कौन सा ब्यूलेंट? टर्ब्यूलेंट फ्लो, ठीक है ना। भैया जी अपने पास दो टाइप के फ्लो हैं। टाइप्स ऑफ फ्लो की अगर बात करी जाए तो हमारे पास दो टाइप के फ्लो हैं। एक है अपने पास Steady flow और दूसरा क्या है, टर्बुलेंट फ्लो। बेटा Steady flow को आप Laminar flow भी बोल सकते हो, Laminar flow, ठीक है ना। Steady flow को आप Laminar flow भी बोल सकते हो और आप इसको Streamlined flow भी बोल सकते हो, ठीक है ना। कौन सा फ्लो? Streamline, streamline.
इतनी चीज क्लियर है कि नहीं? तो आप Steady Flow को Laminar flow भी बोल सकते हो और Streamlined flow भी बोल सकते हो, टर्बुलेंट फ्लो को टर्बुलेंट फ्लो ही। तो अपने पास बेसिकली दो टाइप के फ्लो आते हैं, कौन कौन से? Steady Flow बोल लो, Laminar flow बोल लो या Streamlined flow बोल लो। दूसरा अपने पास टाइप का जो फ्लो है वो है अपने पास टर्ब्यूलेंट फ्लो। दूसरा कौन सा है? टर्ब्यूलेंट फ्लो। अब वैसे तो ये Steady Flow और Laminar flow में थोड़ा बहुत डिफरेंस है, लेकिन आप वो इंजीनियरिंग में जाके पढ़ोगे क्योंकि आप NEET के स्टूडेंट हो जो कि आप नहीं पढ़ोगे। तो अपने पास क्या है, अपने को क्या रखना है कि भाई Steady Flow, Laminar flow, Streamlined flow को आपने एक तरह से एक ही मानना है, आपने एक ही बोलना है, ठीक है। तो आप लोगों को समझ आ रहा है कि चाहे अपने पास Steady Flow हो, चाहे Laminar flow हो, चाहे Streamlined flow, हम लोगों ने एक ही टाइप का वो फ्लो मानना है। और जो दूसरे टाइप का फ्लो है अपने पास, वो है अपने पास कौन सा? टर्ब्यूलेंट फ्लो। कौन सा फ्लो? टर्ब्यूलेंट फ्लो। अब सबसे पहले बात करी जाए Steady Flow बोल लो, Laminar flow बोल लो या Streamlined flow बोल लो, वो किस टाइप का फ्लो होता है? Steady Flow बोल लो, Streamlined flow बोल लो या Laminar flow बोल लो, मैंने बोला ना, कुछ भी बोल सकते हो भाई। तो Steady Flow, Streamlined flow या Laminar flow किस टाइप का फ्लो है बेटा? हम लोग इसको बोलते हैं चींटी फ्लो, चींटी, चींटी फ्लो। आपने कभी देखा होगा ना कि जो चींटियां होती हैं कभी दीवार पर चढ़ रही हो तो एक लाइन से चल रही होती हैं। कभी आपने ऐसा नहीं देखा होगा कि भाई साहब एक चींटी मजे से उधर चल रही, दूसरी चींटी मजे से इधर चल रही, ना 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 ना, बहुत मजा भी आता होगा, होगा आप लोगों को उनकी लाइन तोड़ने में। भाई साहब जो Steady Flow, Streamlined flow या Laminar flow ना, उसको हम लोग चींटी फ्लो भी कहते हैं। जैसे चींटियां नहीं चलती कहीं पर, देखो आपने चींटियां कैसे चलती होंगी भाई साहब, एक लाइन में चलती हैं वो, एक लाइन में ऐसे, एक के पीछे एक के पीछे एक, इस तरीके से। भले घूम भी रही होंगी तो एक लाइन में घूम रही होंगी, ये नहीं कि याली चींटी इधर चल रही है, एक चींटी ऐसे निकल गई, भैया एकदम कतई एक के पीछे एक। तो एक तरह से यहां पर भी आप बोल सकते हो कि एक तरह से चींटी टाइप का फ्लो होता है, चींटी टाइप का फ्लो। सर कैसे चींटी टाइप का फ्लो, यहां पे चींटियां कहां से आ गई? बट यहां पे चींटियां नहीं, यहां पे फ्लूइड पार्टिकल्स हैं। क्या है? फ्लूइड पार्टिकल्स। फ्लूइड पार्टिकल्स बोल लो या लिक्विड के जो मॉलिक्यूल्स हैं वो किस टाइप का फ्लो दिखा रहे हैं? वो दिखा रहे हैं एक तरह से चींटी वाला, कि भैया एक के पीछे एक के पीछे एक के पीछे एक चल रहे हैं। कैसे? देखो, जैसे समझो अपने पास क्या है, जैसे अपने पास ये है, ठीक है, इस तरीके से ये एक पाइप है, ठीक है, ये एक पाइप है, इसके अंदर क्या हो रहा है, Streamlined flow बोल लो, Steady Flow बोलो, जो मर्जी बोलना बोल लो, ठीक है, वो फ्लो हो रहा है। तो बेसिकली जो Streamlined flow है ना, वो स्ट्रीम लाइंस में होता है, ठीक है ना, स्ट्रीम लाइंस में होता है। अब स्ट्रीम लाइन सर कैसे दिखाऊंगा? स्ट्रीम लाइंस ऐसे दिखाऊंगा, ये एक स्ट्रीमलाइन है, ये दूसरी स्ट्रीमलाइन है, ये तीसरी स्ट्रीमलाइन है। अब ऐसे करोड़ों लाखों अनगिनत हैं, लेकिन आपको दिखाने के लिए तीन काफी है, समझाने के लिए, ठीक। तो भाई साहब हम लोगों ने सिर्फ तीन ही स्ट्रीमलाइंस बनाई, लेकिन एक्चुअल में कितनी होंगी, करोड़ों अनगिनत होंगी भाई साहब, ठीक। अब इन स्ट्रीमलाइंस में क्या हो रहा होगा, इन स्ट्रीमलाइंस में चल रहे होंगे लिक्विड के मॉलिक्यूल्स। क्या चल रहे होंगे, लिक्विड के मॉलिक्यूल्स चल रहे होंगे, ठीक है ना भाई साहब। ये देखो, ये जा रहा है, ये जा रहा है, ये जा रहा है, देखो ऐसे चल रहे हैं, समझ लग रही बात। सिमिलरली नीचे वाली पे चल रहे होंगे, ये देखो लिक्विड के मॉलिक्यूल्स जा रहे हैं। सिमिलरली नीचे, इसके नीचे वाली पे चल रहे होंगे, कौन सा कलर लें, व्हाइट। अब भाई साहब सबसे पहली कहानी तो ये होती है इनकी कि ये जो स्ट्रीमलाइंस हैं इनको आप एक तरह से ट्रैक समझो, रेसिंग ट्रैक। जैसे अपन लोगों को पता है कि जब रेसिंग ट्रैक होते हैं तो उस पर जितने भी एथलीट्स दौड़ रहे होते हैं वो अपने ट्रैक को चेंज नहीं कर सकते। तो भाई साहब ये समझो अपने पास फर्स्ट स्ट्रीमलाइन है, ये सेकंड स्ट्रीमलाइन है, ये थर्ड स्ट्रीमलाइन है। फर्स्ट सेकंड थर्ड, तीन स्ट्रीमलाइन मैंने आपको दिखा रखी है। तो बेटा जो फर्स्ट स्ट्रीमलाइन है, ठीक है ना, फर्स्ट स्ट्रीमलाइन है, उस पर चलने वाले पार्टिकल गलती से भी सेकंड या थर्ड पे आ नहीं सकते। जो सेकंड स्ट्रीमलाइन पे जो फ्लूइड पार्टिकल्स चल रहे हैं वो गलती से भी फर्स्ट या थर्ड पे नहीं जा सकते। सिमिलरली जो थर्ड पे चल रहे हैं वो फर्स्ट या सेकंड पे नहीं जा सकते। यानी कि सारे के सारे पार्टिकल क्या करते हैं, अपनी अपनी ही स्ट्रीमलाइन पे क्या करते हैं, दौड़ते हैं। अपनी अपनी ही स्ट्रीमलाइन पे क्या करते हैं, दौड़ते हैं। ये अपनी स्ट्रीमलाइंस को चेंज नहीं कर सकते, अपने ट्रैक को चेंज नहीं कर सकते। जैसे चींटियां करती हैं, एक के पीछे एक के पीछे एक के पीछे चलती रहती है, यानी कि एक चींटी निकल गई सर इधर पे, हाँ वो बात अलग है, तुम जाके अपनी उंगली रख दो बीच में, उनके चींटियां चल रही थी, हम लोग को बड़ा मजा आता है ना बीच में ऐसा करके हम कुछ बैरियर लगा देते हैं, पेज रख देते हैं, कुछ रबड़ रख देते हैं या पेंसिल रख देते हैं, फिर देखते हैं कहाँ जाएगी। बहुत मजा आता है ना, अपन को भी मजा आता तो तुम्हें मजा आता तो तुम करते होगे अभी तक, ठीक है ना। तो उसी टाइप से क्या है अपने पास यहां पर, क्या है कि जो Streamlined flow है, जो Streamlined flow है उसके अंदर बेसिकली अपने पास स्ट्रीमलाइंस होती हैं इस तरीके से, ठीक है ना। क्या होती है अपने पास, स्ट्रीमलाइंस होती हैं। तो जो पार्टिकल्स होते हैं वो अपनी अपनी स्ट्रीमलाइंस पकड़ लेते हैं और उसको कभी छोड़ते नहीं, ठीक है, उसको कभी छोड़ते नहीं, यानी उसी के ऊपर चलते रहेंगे। इतनी चीज क्लियर है कि नहीं? तो सबसे पहली तो यह बात होगी। अब सर दूसरी बात क्या होगी सर? दूसरी बात क्या है कि मान लो अगर मैं डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट्स की बात करूं, ठीक है ना, डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट्स की बात करूं, जैसे सर मैं इस पॉइंट की बात कर रहा हूं, इस वाले पॉइंट की, इस वाले पॉइंट की, पॉइंट की क्या आप एक तरह से क्रॉस सेक्शन बोल लो, ज्यादा बेटर है, पॉइंट से ज्यादा बेटर सुनने में क्या लगता है सर, क्रॉस सेक्शन। क्योंकि जब आप इंजीनियरिंग में जाओगे तो वो लोग पॉइंट्स नहीं बोलते, वहां पे वर्ड क्रॉस सेक्शन बोला जाता है, ठीक है, उसे ज्यादा समझ भी आता है। अगर मैं डिफरेंट डिफरेंट क्रॉस सेक्शंस की बात करूं तो समझो इस वाले क्रॉस सेक्शन की बात कर रहे हैं, इस वाले की, ये एक क्रॉस सेक्शन है और एक क्रॉस सेक्शन इसकी बात कर लेते हैं। किसकी बात कर लें सर, एक इसकी बात कर लेते हैं। हाँ, एक इस वाले क्रॉस सेक्शन की बात कर लेते हैं, ये वाले की, ठीक है। अपन को देखने से पता चल रहा है सर, फील आ रही है कि पाइप ऐसे आगे जाके पतला होता जा रहा है, तो हमको पता है कि सर इतना तो फील आती होगी ना कि अगर एरिया कम कर दो तो वेलोसिटी क्या करती है, बढ़ती है ना भाई, तेज धार जाती है, धार क्या जाती है, तेज जाती है। अरे यही तो है ना, हमको पता है कि अगर पाइप को पतला कर दो तो धार क्या जाती है, तेज जाती है, तेज जाती है ना भाई साहब। तो यहां पर जो वेलोसिटी होगी फ्लूइड पार्टिकल्स की और यहां पे जो वेलोसिटी होगी फ्लूइड पार्टिकल्स की वो सेम होगी क्या? नहीं सर, पाइप पतला होता चला जा रहा है तो जो धार की RAFTAAR है वो बढ़ती चली जाएगी, धार की जो RAFTAAR है वो बढ़ती चली जाएगी क्योंकि पाइप पतला होता चला जा रहा है, एरिया छोटा होता चला जा रहा है, स्पीड बढ़ती चली जाएगी। तो मान लेते हैं कि इस क्रॉस सेक्शन पर, इस क्रॉस सेक्शन पर जो RAFTAAR है वो क्या है, v1। तो बेटा जितने भी फ्लूइड पार्टिकल्स होंगे उन सबकी RAFTAAR क्या होगी, v1 होगी। क्या होगी, v1। क्या होगी, v1। यानी कि इस पर्टिकुलर क्रॉस सेक्शन की जो RAFTAAR निर्धारित है, निर्धारित है वो क्या है, v1। इस क्रॉस सेक्शन को बोल देते हैं a1, इसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन क्या है, a1। सिमिलरली इसको बोल देते हैं हम लोग a2। तो इस क्रॉस सेक्शन पे जितने भी पार्टिकल्स होंगे इन सबकी RAFTAAR क्या होगी, v2 होगी। समझ लग रही है बात? इस पर्टिकुलर क्रॉस सेक्शन पे जितने भी पार्टिकल्स होंगे उन सबकी RAFTAAR क्या होगी, v2 होगी। भाई इसके ऊपर जितने भी पार्टिकल्स होंगे v1 होगी। इस पर्टिकुलर क्रॉस सेक्शन पे जितने भी पार्टिकल्स होंगे किसी भी इंस्टेंट ऑफ टाइम पे उन सबकी RAFTAAR क्या होगी, v2 होगी। समझ लग रही है बात? इस पर्टिकुलर क्रॉस सेक्शन पर जितने भी पार्टिकल्स होंगे किसी भी पर्टिकुलर इंस्टेंट ऑफ टाइम पर उसकी RAFTAAR v1 होगी। इस पर्टिकुलर क्रॉस सेक्शन पर यानी कि a2 पर जितने भी फ्लूइड के पार्टिकल्स होंगे किसी भी इंस्टेंट ऑफ टाइम पर उन सबकी RAFTAAR क्या होगी, v2। क्या सर इस क्रॉस सेक्शन पर और इस क्रॉस सेक्शन पर पार्टिकल्स की RAFTAAR सेम है? नहीं, ठीक है ना। तो वही चीज बोली गई है, velocity of fluid particles can be different. Fluid particles की वेलोसिटी डिफरेंट हो सकती है भाई साहब, ठीक है ना। At different points, different points की जगह आप क्या कर लो, एट डिफरेंट क्रॉस सेक्शन बोल लो, वरना यहां पे पॉइंट्स का मतलब क्या है, इस जगह की बात कर रहा है, इस जगह की बात कर रहा है, ठीक है ना। अगर आपको पॉइंट्स वर्ड यूज नहीं करना तो आप क्रॉस सेक्शन वर्ड भी यूज कर सकते हो। एट डिफरेंट पॉइंट्स या बोलो at different cross sections, different cross sections velocity of fluid particles can be different. Fluid particles की वेलोसिटी डिफरेंट हो सकती है क्योंकि एरिया छोटा बड़ा हो रहा है तो जो वेलोसिटी है वो छोटी बड़ी हो सकती है। इतनी चीज क्लियर है? ठीक है सर। लेकिन but velocity at a given point is constant with time.
पॉइंट को आप क्या कर लो, क्रॉस सेक्शन कर लो, but velocity at a given cross section is constant with time. लेकिन एक गिवन क्रॉस सेक्शन पर जो वेलोसिटी होगी वो कांस्टेंट रहेगी। यानी कि जैसे मैं गिवन क्रॉस सेक्शन की बात करूं, समझो ए वन की बात करूं, तो ए वन पर, ए वन पर जितने भी पार्टिकल्स होंगे उन सबकी वेलोसिटी क्या रहेगी, हमेशा we one रहेगी। अभी तो क्या है सर, अभी तो ये पार्टिकल ये वाले प्रेजेंट है, कौन से पार्टिकल प्रेजेंट है, समझो ये वाला पार्टिकल प्रेजेंट है, ये ग्रीन वाला पार्टिकल प्रेजेंट है, ये व्हाइट वाला पार्टिकल प्रेजेंट है, ठीक है ना। इसका नाम रख लेते हैं चंगू मंगू टंगू, ठीक है ना। इस क्रॉस सेक्शन पर जो अभी पार्टिकल प्रेजेंट है वो कौन से है, चंगू मंगू टंगू। तो ये तीन पार्टिकल प्रेजेंट है अभी, तो कौन प्रेजेंट है इस टाइम पर, तीन पार्टिकल प्रेजेंट है, ठीक है ना। अब क्या होगा, ये थोड़ी देर बाद ये तीन पार्टिकल आगे निकल जाएंगे, फिर पीछे वाले पार्टिकल आएंगे, ठीक है ना, फिर पीछे वाले पार्टिकल आएंगे, ये वाले, ये वाले, ठीक है, दिखाई पड़ रहे हैं ये वाले, ठीक है, सबको दिखाई पड़ रहे हैं ये वाले। भाई चंगू मंगू टंगू जो अभी प्रेजेंट है, जिनकी RAFTAAR क्या है इस क्रॉस सेक्शन पर we one है, ठीक है, इस क्रॉस सेक्शन पर RAFTAAR क्या है, we one है, ठीक है। जैसे ही वो आगे बढ़ जाएंगे फिर ये वाले आएंगे भाई साहब, ये राम श्याम घनश्याम बोल लेते हैं, राम श्याम बाबू भैया, ठीक है। तो राम श्याम बाबू भैया ये तीनों क्या जाएंगे, इस क्रॉस सेक्शन पे जाएंगे, ठीक है। ये तीनों जब इस क्रॉस सेक्शन पे जाएंगे तो जैसे ये तीनों इस क्रॉस सेक्शन पे पहुंचेंगे तो इनकी RAFTAAR भी क्या होनी पड़ेगी, we one होनी पड़ेगी, क्योंकि बेटा इस पर्टिकुलर क्रॉस सेक्शन की जो RAFTAAR निर्धारित है, जो निर्धारित RAFTAAR है वो कितनी है, we one. यानी कि इस क्रॉस सेक्शन पर जितने भी पार्टिकल्स आएंगे उनकी RAFTAAR we one होनी ही होनी पड़ेगी, ठीक है ना। वो बात अलग है जैसे ही वो आगे जाएंगे RAFTAAR चेंज हो जाए, लेकिन जब वो इस पे रहेंगे तो उनकी RAFTAAR we one रहेगी, ठीक है। तो वही चीज है। अभी चंगू मंगू टंगू की RAFTAAR क्या है, we one है, क्योंकि ए वन क्रॉस सेक्शन पे। जैसे ही वो आगे जाएंगे एरिया चेंज हो रहा तो चेंज हो जाएगी RAFTAAR, ठीक है ना। उसी तरीके से जो पीछे राम श्याम बाबू भैया हैं, राम श्याम बाबू भैया हैं, जैसे ही वो ए वन क्रॉस सेक्शन पे पहुंचेंगे उन सबकी RAFTAAR क्या हो जाएगी, we one हो जाएगी। हाँ वो बात अलग है, जैसे ही आगे बढ़ेंगे RAFTAAR चेंज हो जाएगी। लेकिन, लेकिन अगर वो ए वन पर आ रहे हैं, जितने भी फ्लूइड पार्टिकल्स ए वन पर आ रहे हैं उनकी RAFTAAR we one ही होगी। यानी कि किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट बोल लो या एक पर्टिकुलर क्रॉस सेक्शन बोल लो, वहां पर जो RAFTAAR होती है वो समय के साथ चेंज नहीं होती। जितने भी फ्लूइड पार्टिकल्स आएंगे उनकी RAFTAAR वही होती रहेगी जो कि उस पर्टिकुलर क्रॉस सेक्शन की RAFTAAR निर्धारित। सिमिलरली वही ए टू क्रॉस सेक्शन के लिए जितने भी पार्टिकल्स पास कर रहे होंगे, भले उनकी RAFTAAR चेंज हो रही हो, ठीक है ना, क्योंकि क्रॉस सेक्शन वेरी कर रहा है, भले ही उनकी RAFTAAR चेंज हो रही हो, लेकिन एक पर्टिकुलर क्रॉस सेक्शन पर उनकी RAFTAAR वही होगी जो कि निर्धारित RAFTAAR हो। समझ लग रही बात? यानी कि इसके लिए we to है। इतनी चीज क्लियर है कि नहीं? इतनी चीज क्लियर है? तो होता क्या है कि ये जो क्रॉस सेक्शन है A1, इसकी RAFTAAR फिक्स है कि यहां पर RAFTAAR जितने भी फ्लूइड पार्टिकल्स आएंगे सबकी v1 ही होगी। तो जितने भी फ्लूइड पार्टिकल्स पीछे से आ रहे हैं सबकी RAFTAAR यहां पे v1 होती जाएगी। हाँ, वो बात अलग है कि आगे जाके चेंज हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि एरिया क्या हो रहा है, छोटा हो रहा है। सिमिलरली यहां पर A2 क्रॉस सेक्शन पे RAFTAAR जितने फ्लूइड पार्टिकल सबकी क्या होगी, v2 ही। इतनी चीज क्लियर है, कोई डाउट? अब सर अगर कोई पार्टिकल एक स्ट्रीम लाइन पे चल रहा है, समझो ये एक स्ट्रीम लाइन है, ठीक है, ये फ्लूइड पार्टिकल अपने पास, इसकी वेलोसिटी की डायरेक्शन कैसे शो करेंगे? आप क्या करो, बस टेंजेंट बना दो, तो ये क्या होगी, वेलोसिटी की डायरेक्शन होगी, उस फ्लूइड पार्टिकल की वेलोसिटी की डायरेक्शन हो गई। अगर आपको कोई पार्टिकल एक स्ट्रीम लाइन पे चल रहा है, उसकी वेलोसिटी की डायरेक्शन बतानी है, तो आप टेंजेंट से क्या बना देते हो, क्या बना देते हो, उस वेलोसिटी की डायरेक्शन। तो आप सिंपल बोल सकते हो, a tangent at any point on the streamline will give the direction of velocity of the particle. Simple. A tangent on any point of the streamline will give the direction of velocity of the fluid particle. अगर आप टेंजेंट बनाते हो किसी भी पॉइंट पर स्ट्रीमलाइन पर, तो फ्लूइड पार्टिकल की डायरेक्शन ऑफ वेलोसिटी को, इतनी चीज क्लियर है कि नहीं? बहुत सिंपल सी चीज है, ठीक है। तो ऐसे मैं आपसे पूछूं, क्या कोई भी दो स्ट्रीमलाइंस आपस में कट कर सकती हैं क्या इस तरीके से? नहीं सर, नहीं कर सकती। क्यों? क्योंकि अगर दो स्ट्रीमलाइंस कट कर रही होंगी तो अगर मैं इस पॉइंट पे देखूं, इस पॉइंट पर, ठीक है ना, एक समझो ये वाली स्ट्रीमलाइन है, एक ये वाली स्ट्रीमलाइन है, अगर मैं इस पॉइंट पे देखूं तो कितनी टेंजेंट्स बना सकता हूं मैं? सर दो टेंजेंट बना सकता हूं, एक ये और एक ये। अब भाई साहब यहां पर तो दो डायरेक्शन आ गई। क्या एक पार्टिकल की, एक फ्लूइड पार्टिकल की, समझो ये वाला फ्लूइड पार्टिकल अपने पास, समझो पिंक वाला, इस पॉइंट पर उसकी दो वेलोसिटी की डायरेक्शन हो सकती है क्या? नहीं। इसलिए कभी भी दो स्ट्रीमलाइंस आपस में कट या टच नहीं कर सकते। समझ लग रही बात? उनके बीच में क्या होगा, हमेशा गैप होगा, कभी भी टच या कट नहीं कर सकती। इतनी चीज क्लियर है? क्योंकि जिस पॉइंट पे कट या टच करेंगे उस पॉइंट पर अगर आप टेंजेंट डालोगे तो दो टेंजेंट पड़ेंगी, यानी कि दो डायरेक्शन ऑफ वेलोसिटी जो कि पॉसिबल, ठीक है। क्योंकि इससे पहले तो क्या भाई साहब फ्लूइड पार्टिकल की एक ही डायरेक्शन, ठीक है, ऐसे यहां पर, लेकिन जैसे ही वो यहां पर पहुंचा, यहां पे तो दो आ रही, ठीक है ना, एक इसके हिसाब से आ रही है, एक इसके हिसाब से आ रही है, जो कि गलत है। इसका मतलब कि कोई भी फ्लूइड पार्टिकल, कोई भी फ्लूइड पार्टिकल के पास दो डायरेक्शन ऑफ वेलोसिटीज नहीं हो सकती एक इंस्टेंट। इतनी चीज क्लियर है कि नहीं? चलो तो अब जल्दी से जो चीज मैंने समझाई है उसको अंग्रेजी में देख लो। क्या है अपने पास?
ये जो भी बात कर रहे हैं हम लोग किसके लिए बात कर रहे हैं, Steady Flow बोल लो या Streamlined flow बोल लो या Laminar flow बोल लो, ठीक है। तो सबसे पहला पॉइंट क्या है, the flow of the fluid is said to be steady. The flow of the fluid is said to be steady. Steady कब बोलते हैं हम लोग? If at any given point the velocity of each passing fluid remains constant in time. वही वो क्या बोल रहा है कि हम लोग किसी भी, किसी भी फ्लो को हम लोग स्टीडी कब बोलते हैं, जब किसी एक पर्टिकुलर क्रॉस सेक्शन पर, यहां पर हम लोगों ने पॉइंट बोला, ज्यादा बेटर क्या है क्रॉस सेक्शन कर लो यहां पर, ठीक है ना, कि जब एक पर्टिकुलर पॉइंट बोल लो या पर्टिकुलर क्रॉस सेक्शन पर जितने भी फ्लूइड पार्टिकल्स आ रहे हैं, ठीक है ना, उनकी वेलोसिटी क्या हो, समय के साथ कांस्टेंट हो, यानी कि ए वन क्रॉस सेक्शन की जो वेलोसिटी निर्धारित है वो वी वन है, तो जितने भी पार्टिकल्स पास करेंगे उस ए वन क्रॉस सेक्शन पर उनकी वेलोसिटी वी वन ही रहेगी और वो समय के साथ चेंज होने वाली नहीं। हाँ, नेक्स्ट क्रॉस सेक्शन पे वेलोसिटी चेंज हो जाए, लेकिन उस पर्टिकुलर क्रॉस सेक्शन पे वेलोसिटी वी वन ही रहेगी और समय के साथ क्या रहेगी, कांस्टेंट। समझ लग रही है बात? Velocity of each passing fluid particle remains constant time, ठीक है ना। सेकंड पॉइंट, इसका मतलब ये नहीं है कि इसका मतलब ये नहीं कि अगर वेलोसिटी कांस्टेंट है किसी एक पर्टिकुलर क्रॉस सेक्शन पर, इसका मतलब ये नहीं है कि दूसरे क्रॉस सेक्शन पे वेलोसिटी भी वही होगी जो पहले क्रॉस सेक्शन पे, दूसरे क्रॉस सेक्शन पे वेलोसिटी चेंज हो सकती है। अभी देखा हम लोगों ने, देखो इस क्रॉस सेक्शन पे वेलोसिटी वी वन है, ये समय के साथ क्या है, कांस्टेंट है, यानी कि जितने फ्लूइड पार्टिकल्स पास करेंगे यहाँ पे वेलोसिटी वी वन ही होगी। लेकिन इसका मतलब नहीं है कि अगर यहाँ पे वेलोसिटी वी वन है तो यहाँ पे वेलोसिटी वी वन होगी ना, वेलोसिटी चेंज होगी क्योंकि एरिया चेंज हो गया, ठीक है ना। This does not mean that the velocity at different points, यानी कि डिफरेंट क्रॉस सेक्शन, एक तरह से पॉइंट्स को क्रॉस सेक्शन लिख सकते हो, इस सेम, यानी कि इसका मतलब ये नहीं कि डिफरेंट क्रॉस सेक्शन की वेलोसिटी भी क्या होगी, सेम होगी, डिफरेंट डिफरेंट हो सकती है, एरिया चेंज हो रहा है। The velocity of particular particle, किसी एक पर्टिकुलर पार्टिकल की वेलोसिटी चेंज हो सकती है जैसे वो एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे मूव कर रहा है, या बोलो एक क्रॉस सेक्शन से दूसरे क्रॉस सेक्शन पर मूव कर रहा है। जैसे कि अभी, अभी जो पार्टिकल्स यहां पर है, समझो ये क्या है, चंगू मंगू टंगू, अभी यहां पे इसकी वेलोसिटी क्या है, वी वन है, ठीक है। जब वो इस क्रॉस सेक्शन पे पहुंचेंगे चंगू मंगू टंगू, तो उनकी वेलोसिटी क्या हो जाएगी, वी टू हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि एरिया चेंज हो रहा है। Last point, that is at some other point the particle may have different velocity, वही कि डिफरेंट क्रॉस सेक्शन पे डिफरेंट वेलोसिटी हो सकती है, पॉइंट की जगह क्रॉस सेक्शन कर लेना ज्यादा बेटर समझ आता है। But every other particle which passes through the same point, लेकिन जितने भी पार्टिकल एक पर्टिकुलर पॉइंट से पास कर रहे होंगे, ठीक है ना, वो एकदम पहले जैसे पार्टिकल की तरह बिहेव कर रहे होंगे, यानी कि उनकी वेलोसिटी क्या होगी, जो पहले वाले पार्टिकल की होगी। जैसे कि समझना क्या बोला उसने last line, but every other particle which passes through the same point, यानी कि same cross section, same cross section behaves exactly as the previous particle that has just passed that point. अंग्रेजी में क्या बोला है कि समझो अभी क्या है अपने पास, यहां पर ये चंगू मंगू टंगू है, ठीक है ना, इनकी वेलोसिटी क्या है, वी वन है। तो ये तो भाई क्या करके पास कर गए। अब अदर पार्टिकल्स की कौन सी बात हो रही है, इनकी, यह है राम श्याम बाबू भैया। जब वो इस क्रॉस सेक्शन पे पहुंचेंगे ये बिल्कुल वैसे ही एक्ट करेंगे जैसे चंगू मंगू टंगू थे, ठीक है ना, जैसे चंगू मंगू टंगू थे। तो वही वो बोल रहा है कि जितने भी अदर पार्टिकल्स हैं वो जब एक पर्टिकुलर क्रॉस सेक्शन पे पहुंचेंगे तो बिल्कुल वो वैसे ही एक्ट करेंगे, बिल्कुल वो वैसे ही एक्ट करेंगे। कैसे, जो इनसे पहले वाले पार्टिकल बिल्कुल उनकी तरह। अब राम श्याम बाबू भैया से पहले कौन से पार्टिकल थे सर, चंगू मंगू टंगू थे। तो जब वो यहां पर पहुंचेंगे तो एकदम चंगू मंगू टंगू की तरह ही एक्ट करेंगे, यानी कि उनकी वेलोसिटी क्या हो जाएगी, वी वन हो जाएगी। एक्ट करने का मतलब क्या है, उनकी वेलोसिटी क्या हो जाएगी। समझ लग रही है बात, कोई डाउट? तो ये अंग्रेजी थी, उम्मीद है आपको अंग्रेजी समझ आ गई होगी कि क्या बोला गया है अंग्रेजी में, ठीक है। कईयों को समझ आ जाता है, कईयों को दिक्कत होती है, इसलिए मैंने खोल खोल के बता दिया। तो बेटा ये जो फ्लो होता है इसको हम लोग Steady Flow बोल लेते हैं, Laminar flow बोल लेते हैं, Streamlined flow बोल लेते हैं। अगर मैं आपको प्रैक्टिकली दिखाऊं ना तो कैसे आप देख सकते हो Steady Flow, Streamlined flow। आप जब आप घर की टूटी चलाते हो, यानी घर का नल चलाते हो इस तरीके से, घर पे नल होता है आपके, इस तरीके से नल है अपने घर पे, और जब पानी खोलते हो, पानी तो खूब प्रेशर से आ रहा है उसकी बात नहीं कर रहे, जब स्टार्टिंग में थोड़ी सी टूटी खोलते हो तो पानी ऐसे निकलता है धार से, यूं इस टाइप से। तो ये जो धार वाला पानी है ना, एकदम मस्त धार निकल रही होती है, यही क्या है अपने पास, Streamlined flow। देखो स्ट्रीमलाइन बन रही होती है, कैसे बन रही है, स्ट्रीमलाइन बन रही है कि नहीं बन रही, ठीक है, मस्त ऐसे Streamlined flow होता है ये, ये Streamlined flow जो मस्त धार निकल रही होती है, आहा मस्त लहराती हुई, मस्त आराम से। तो ये क्या एक तरह से Streamlined flow। लेकिन आप और तेज खोल देते हो, पीछे प्रेशर बहुत ज्यादा है, भड़बड़ाते हुए निकलता है, ऐसे गोली चलाते हुए, तो वो क्या हो जाता है, टर्बुलेंट फ्लो। वो क्या हो जाता है, टर्बुलेंट फ्लो। अब स्टार्टिंग में खोलो धीरे से मस्त ऐसे धार निकल रही होती है, वो होता है स्ट्रीमलाइन, या बोलो लैमिनर बोल लो, या बोलो Steady Flow, ऐसे मस्त धार से निकल रही है ऐसे, ठीक है। लेकिन थोड़ा सा और खोल दो, प्रेशर ज्यादा पीछे, तो ऐसे भड़बड़ाते हुए निकलता है, ऐसे फाड़ते हुए थर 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 थर, ठीक है ना, ए के फोर्टी सेवन चल रही है, इधर भग रहा इधर भग रहा इधर भग रहा, तो क्या हो जाता है, टर्बुलेंट फ्लो हो जाता है। कौन सा, टर्बुलेंट फ्लो। तो सिंपल, जो भी मैंने आपको स्ट्रीमलाइन की प्रॉपर्टीज बताई हैं वो ना हो फ्लूइड के पास तो कौन सा फ्लूइड बन जाता है, टर्बुलेंट फ्लो। तो टर्बुलेंट फ्लो अलग से करने की जरूरत नहीं है, जो स्ट्रीमलाइन नहीं है वो टर्बुलेंट है, मान लीजिए, सिंपल सी चीज, ठीक है ना। यानी कि टर्बुलेंट में क्या होगा, एक पार्टिकल अपने ट्रैक पे नहीं रहता, यानी अपनी स्ट्रीमलाइन पे नहीं रहता। अब खुद सोचो ना, कोई पार्टिकल यहां पर है, कोई पार्टिकल ये निकला तो था ससुरा इस स्ट्रीम लाइन से, लेकिन टर्बुलेंट फ्लो था क्योंकि आपने बहुत तेज खोल दिया, ठीक है, तो अभी यहां पर था, दूसरी वाली स्ट्रीम लाइन में घुस गया, लो ये नहीं कि सीधा सीधा चलता रहना, इसमें घुस गया। तो ये किस टाइप का फ्लो बन गया अपने पास, टर्बुलेंट फ्लो बन गया। तो उम्मीद है आपको टर्बुलेंट फ्लो समझ आ गया होगा। टर्बुलेंट फ्लो कुछ नहीं है, जो स्ट्रीम लाइन नहीं है वही क्या हो गया, एक तरह से टर्बुलेंट फ्लो हो गया। समझ लग रही बात? तो Streamlined flow आपको समझ आया, ऐसे मस्त धार वाला, ठीक है। और टर्बुलेंट फ्लो कैसा हो जाएगा, जो ऐसा भड़बड़ाते हुए निकलता है, ये, ये इधर भड़बड़ाते हुए निकल रहा है ऐसे, और तेज कर दोगे तो भड़बड़ाते हुए निकलता है, तो वो क्या हो गया अपने पास, टर्बुलेंट फ्लो हो गया। अपने सिलेबस में कौन सा फ्लो है सर? हम लोग जो भी बातें करेंगे अभी, चाहे Equation of Continuity देखें, चाहे Equation of Bernoulli देखें, उन सब में हम लोगों ने जो फ्लो की बात करनी है वो हम लोगों ने बात करनी है Streamlined flow या Steady flow की बात करनी है। अपने सिलेबस में टर्बुलेंट फ्लो से रिलेटेड कुछ भी नहीं। और एक इंपॉर्टेंट चीज, हम लोग जो भी फ्लूइड पढ़ रहे हैं, हम लोग जो भी फ्लूइड पढ़ रहे हैं वो सारे के सारे कौन से फ्लूइड्स हैं सर? आइडियल फ्लूइड्स हैं। अभी, अभी के लिए जो हम लोग फ्लूइड पढ़ रहे हैं वो सारे के सारे कौन से? Ideal fluids. Ideal fluids कौन से होते हैं सर? वो फ्लूइड्स, वो फ्लूइड्स जो कि नॉन विस्कस होते हैं। सर विस्कस क्या होता है बेटा? जैसे आपने फ्रिक्शन पढ़ा था ना सॉलिड सरफेसेस के बीच में, वैसे ही फ्लूइड के अंदर भी क्या होता है, फ्रिक्शन होता है। यानी कि फ्लूइड की एक लेयर जब दूसरी लेयर के रिलेटिव में मूव करती है तो उनके बीच में भी क्या आता है, फ्लूइड का फ्रिक्शन आता है, तो हम लोग विस्कस फोर्स बोलते हैं। तो अभी हम लोग ये मान के चल रहे हैं कि जो फ्लूइड है अपने पास या बोलो लिक्विड है अपने पास, ठीक है ना, उनमें कोई भी, कोई भी विस्कोसिटी या बोलो विस्कस फोर्स नहीं है या बोलो फ्रिक्शन नहीं है, ठीक है ना। यानी कि अपना आइडियल फ्लूइड कैसा होता है, नॉन विस्कस, ठीक है, और इनकम्प्रेसिबल, ठीक है ना, इनकम्प्रेसिबल, इनकम्प्रेसिबल यानी कि आप उसको कंप्रेस नहीं कर सकते, ठीक है। तो हम लोग जो आइडियल फ्लूइड्स की अभी बात कर रहे हैं वो कैसा अपने पास, नॉन विस्कस है, इनकम्प्रेसिबल है। और एक चीज और बोल लेते हैं, इररोटेशनल। इररोटेशनल का मतलब क्या हो जाता है सर? कि रोटेट नहीं कर रहा। रोटेट करने का मतलब होता क्या है कि जब आप और थोड़ा सा आगे पढ़ोगे डीप में तो फ्लूइड क्या कर रहा है, रोटेट भी कर रहा है। जैसे कहीं फ्लूइड चल रहा हो ना तो फ्लूइड के पार्टिकल से घूम भी रहे होते हैं, ऐसे ऐसे घूम भी रहे होते हैं, तो वो रोटेशन फ्लूइड हो जाता है, ठीक है ना। तो हम लोगों ने क्या मान रखा है कि जो फ्लूइड के पार्टिकल्स वैसे जा रहे हैं, रोटेट नहीं कर रहे हैं, सिर्फ ट्रांसलेशन मोशन कर रहे हैं, ठीक है ना। इतनी क्लियर है कि नहीं? तो अपने पास इररोटेशनल, इररोटेशनल भी फ्लूइड नहीं, समझ लग रही है बात, इतनी चीज क्लियर है कि नहीं, ठीक है। तो नॉन विस्कस, इनकम्प्रेसिबल, इररोटेशनल, हमारे पास ये तीन टाइप जब सेटिस्फाई होंगी तो ही हम लोग बोलेंगे अपने पास क्या है, आइडियल फ्लूइड है। तो हम लोग जो भी बात कर रहे हैं या अभी जो भी बात करेंगे वो सारे के सारे आइडियल फ्लूइड्स की बात करेंगे। उसमें भी कौन सा case, Steady flow, streamline flow, laminar flow, ठीक है। तो उम्मीद है ये चीजें आपको चमक गई होंगी।
अब देखो प्रॉपर्टीज मैंने आपको Streamlined flow की बता दी है, ठीक है। जैसे कि in streamline flow two streamlines can not cross each other, दो स्ट्रीमलाइंस आपस में क्रॉस नहीं कर सकती। If they do so the particles of the liquid at the point of intersection will have two different directions of their flow. दो डिफरेंट डायरेक्शन हो जाएंगी, यानी कि दो डिफरेंट वेलोसिटी आ जाएंगी, जो कि पॉसिबल नहीं है, ठीक है। दूसरा, the greater is the crowding of streamlines at a place, greater is the velocity of liquid particles at that place and vice versa. Simple सी चीज है भाई साहब, खुद सोचो, जहां पर क्राउडिंग ज्यादा होगी, अब क्राउडिंग कैसे ज्यादा होगी, जैसे सर ये है, ये पाइप है, ठीक है ना, मैं यहां पे स्ट्रीमलाइंस बनाता हूं, समझो ये स्ट्रीमलाइंस है, ये एक स्ट्रीमलाइन है सर, ये एक स्ट्रीमलाइन है, ये एक स्ट्रीमलाइन है, ये एक स्ट्रीमलाइन है। बताओ क्राउडिंग कहां पर हो रही है स्ट्रीमलाइंस की, कहां पे इकट्ठा हो रही है? सर यहां पे इकट्ठा हो रही है। तो जहां पर इकट्ठा हो रही है वहां पर जो फ्लूइड पार्टिकल्स होंगे उनकी वेलोसिटी ज्यादा होगी। सर वैसे भी समझ आता है यहाँ पे एरिया छोटा हो रहा है तो इसलिए इकट्ठा हो रही है, इसका मतलब एरिया छोटा हो रहा है तो वेलोसिटी ज्यादा होगी, वैसे भी समझ आता है हमको, ठीक है ना। तो कोई अलग चीज तोप चीज नहीं मारी हुई है, बस इसको थोड़ा सा तरीके से लिखा गया है कि the greater is the crowding of streamlines at a place, greater is the velocity of fluid particles. जहां पर क्राउडिंग ज्यादा होगी स्ट्रीमलाइंस की, वहां पर क्या होगा, वेलोसिटी ज्यादा होगी, ठीक है ना। तो ऑब्वियस सी बात, यहाँ पे तो क्राउडिंग ज्यादा है तो यहाँ पे जो भी पार्टिकल्स की वेलोसिटी समझो we to मान लेते हैं, जितनी पार्टिकल्स की होती है वेलोसिटी, सबकी वेलोसिटी क्या होती है, we to होती है ना भाई साहब, सबकी वेलोसिटी we to होती है जितने भी पार्टिकल्स होते हैं, ठीक है। तो जितने भी पार्टिकल्स होते हैं सबकी वेलोसिटी क्या होती है, we to होती है। तो मैं किसी एक पार्टिकल की वेलोसिटी दिखा देता हूं we to, सबकी नहीं दिखा रहा बैठ के, समझ तो आ ही गया ना। और यहां पर समझो कोई क्रॉस सेक्शन ले लेते हैं, यहां पे तो खुली खुली है ना, कोई भी एक पार्टिकल ले लेता हूं, सर ये वाला पार्टिकल ले लेता हूं, इसकी वेलोसिटी यहां पे मान लेते हैं we one. तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे स्ट्रीमलाइंस खुली खुली है, यहाँ पे स्ट्रीमलाइंस पास पास में है, तो जहां पर पास पास में है, जहां पर क्राउडिंग है, तो वहां की वेलोसिटी क्या होगी, ज्यादा होगी। इसके समझ भी आता है सर जी, एरिया क्या हो रहा है, छोटा हो रहा है, तो वेलोसिटी ज्यादा होगी। तो ये पॉइंट्स आपको याद रखने हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, स्कूल में पूछे जाते हैं, लेकिन कंसेप्चुअल है। क्या है, कंसेप्चुअल है। कभी-कभी छोटे-छोटे, अ, क्या कहते हैं पॉइंट्स देके आपको NEET में भी पूछा जा सकता है, ठीक है। चलो भाई, अब बात करते हैं हम लोग किसकी, Equation of Continuity की। Equation of Continuity, भाई साहब Equation of Continuity क्या कहती है? Equation of Continuity भाई साहब, Equation of Continuity बहुत ही बिंदास जबरदस्त चीज है। क्या भाई, कैसे? ये बेस्ड है किसके ऊपर?
Based on, based on conservation, conservation of mass. Mass के कंजर्वेशन के ऊपर बेस्ड है। Equation of continuity किसके ऊपर बेस्ड है? कंजर्वेशन ऑफ मास के ऊपर। किसके कंजर्वेशन के ऊपर? मास के कंजर्वेशन के ऊपर बेस्ड है। मतलब क्या हुआ सर? मतलब यह हुआ कि अगर मैं कोई भी आपके पास बनाऊं, समझो इस तरीके से, ये लो एक पाइप है, ये पाइप है, तो ये क्या कहता है, समझो इधर पे एरिया क्या है, A1 है, इधर का एरिया, इस साइड का एरिया A1 है, इस साइड का एरिया A2। तो Equation of Continuity क्या कहता है कि जितना मास का लिक्विड या जितने मास का फ्लूइड एंटर कर रहा है किसी टाइम में, तो उतने ही टाइम में, उतने ही टाइम में उतने मास का फ्लूइड एग्जिट भी कर जाएगा। ये नहीं बच्चे सिर्फ ये समझते हैं सर जितना मास का फ्लूइड एंटर कर रहा है उतने मास का फ्लूइड एग्जिट कर रहा है, हट, ये नहीं होता भाई, टाइम भी तो बताओ। अब 2 किलो एंटर किया समझो एक सेकंड में यहां से, और यहां से 2 किलो निकल रहा है एक घंटे में, बक गलत हो जाएगा। एक सेकंड में अगर 2 किलो एंटर किया है तो एक ही सेकंड में 2 किलो बाहर निकलेगा। तो mass entering per second is equal to mass exiting per second, यानी कि जितना मास, जितना मास पर सेकंड एंटर कर रहा है उतना ही मास पर सेकंड क्या करेगा, एग्जिट भी करेगा, उतना ही मास पर सेकंड एग्जिट भी करेगा। टाइम भी काउंट में लेना है, ठीक है ना। इतनी चीज क्लियर है कि नहीं? इतनी चीज क्लियर है कि नहीं? यानी कि ऐसे बोल सकते हो आप, जितने टाइम में जितना मास क्या कर रहा है, एंटर कर रहा है, उतने ही टाइम में उतना मास क्या कर जाएगा, एग्जिट कर जाएगा। मान लेते हैं कि जो फ्लूइड बह रहा है अभी इसमें से, वो क्या है, रो डेंसिटी का है, रो डेंसिटी का है, आइडियल फ्लूइड है, इनकम्प्रेसिबल है, नॉन विस्कस है, इरोटेशनल है, ठीक। अब देखो भाई क्या होगा, मान लेते हैं डीटी टाइम में, डीटी टाइम में अब देखो A1 है, यहां पे मान लेते हैं फ्लूइड पार्टिकल्स की वेलोसिटी क्या है, कुछ V1 है, यहां पे फ्लूइड पार्टिकल्स की वेलोसिटी क्या है, कुछ V2 है। हर क्रॉस सेक्शन की वेलोसिटी निर्धारित होती है ना, यहां पे फ्लूइड पार्टिकल्स की वेलोसिटी क्या होगी, जितने फ्लूइड पार्टिकल्स होंगे सबकी वेलोसिटी क्या होगी, V1 होगी। यहां पे जितने फ्लूइड पार्टिकल्स होंगे सबकी वेलोसिटी क्या मान ली, V2। मान लेते हैं डीटी टाइम में, डीटी टाइम में फ्लूइड कितना एंटर करेगा सर, इतना फ्लूइड एंटर करेगा। कितने मास का सर, डीटी टाइम में इतना फ्लूइड एंटर करेगा, ठीक है, इतने मास का फ्लूइड एंटर करेगा, इतना एंटर करेगा।
कितने टाइम में एंटर किया सर? डीटी टाइम में। कितने टाइम में? डीटी टाइम में सर इतना फ्लूइड एंटर कर गया। तो सर इस फ्लूइड का जो भी मास होगा, पीछे पाइप लगा हुआ है, मैंने और नहीं शो किया हुआ, ठीक है ना, बस इतना सा शो कर रहा हूं, यानी कि पीछे से पानी का बहा-, बहाव आ रहा है, ठीक है, तो पीछे से पानी आ रहा है, तो डीटी टाइम में कितना एंटर कर गया सर पाइप के अंदर? सर इतना मास एंटर कर गया, दिखाई पड़ रहा है, इतना मास एंटर कर गया। तो सर डीटी टाइम में जितना मास एंटर किया है तो डीटी टाइम में उतना ही मास एग्जिट भी करना चाहिए सर, बिल्कुल। तो डीटी टाइम में उतना ही मास एग्जिट भी कर जाएगा। तो सर डीटी टाइम में उतना ही मास मैंने एग्जिट भी करा दिया, यानी कि सर ये जो मास है और ये जो मास है, ये दोनों मास क्या होंगे? सेम होंगे। मैंने क्या बोला सर, डीटी टाइम में, डीटी टाइम में जितना मास एंटर किया है, मैंने कितना टाइम लिया सर? डीटी टाइम, डीटी के बहुत छोटा टाइम, बहुत छोटा टाइम, तो बहुत छोटे टाइम में जितना मास एंटर किया है सर, ये दिखाई पड़ रहा है सबको, दिखाई पड़ रहा है बेटा, ठीक है, सबको दिखाई पड़ रहा है। पानी को ऐसे कर देते हैं, आज ब्लू है पानी पानी। इतना मास एंटर किया है तो डीटी टाइम में उतना ही मास क्या कर रहा है, एग्जिट भी कर रहा है, ठीक है। तो सर अब ये मास कितना एंटर किया है डीटी टाइम में, ये तो बोल दिया कि सर डीटी टाइम में जितना मास इधर एंटर किया है उतना ही मास इधर से एग्जिट कर रहा है। सर कितना वो मास है, तो मास क्या होता है? मास होता है sir density into volume, mass होता है डेंसिटी इंटू वॉल्यूम। तो सर डेंसिटी क्या है? सर डेंसिटी तो रो है, ठीक है ना, डेंसिटी तो क्या है, रो है। वॉल्यूम क्या होगा सर? वॉल्यूम होता है सर एरिया इंटू थिकनेस या एरिया इंटू लेंथ बोल लो, एरिया इंटू लेंथ यही तो होता है। तो इधर पे अगर मास की बात करें सर, इधर पे अगर मास की बात करें, इधर का जो मास होगा, इधर का मास इस क्रॉस सेक्शन पे जो मास एंटर किया है, ए वन क्रॉस सेक्शन पे जो मास एंटर किया है डीटी टाइम में, वो क्या होगा सर? डेंसिटी तो हो गई रो इंटू एरिया हो गया sir A one into length, length तो सर ये है, ये लेंथ है भाई, एरिया हो गया ए वन, लेंथ तो सर ये है। अब सर लेंथ कैसे लिखे? डीटी टाइम में एंटर किया है, ठीक है ना, डीटी टाइम में क्या किया है, एंटर किया है। सर वेलोसिटी क्या है, we one है, तो लेंथ क्या हो जाएगी, we into D T. अरे यही तो होगी, अरे v D T, D T time क्या बहुत छोटा है, बहुत छोटा टाइम है dt, तो बहुत छोटे टाइम में वेलोसिटी को लगभग लगभग मैं कांस्टेंट मान सकता हूं, वेलोसिटी को लगभग लगभग मैं कांस्टेंट मान सकता हूं कि नहीं मान सकता? मान सकता हूं ना। तो मैं बोल सकता हूं कि सर यहां पर जो फ्लूइड पार्टिकल्स है उसकी वेलोसिटी v1 है, तो dt टाइम के लिए ये v1 क्या है, कांस्टेंट है। dt टाइम क्या बहुत छोटा टाइम है, उस dt टाइम में वेलोसिटी कांस्टेंट होगी, तो लेंथ क्या हो जाएगी सर, v1 into dt। तो सर ये जो लेंथ हो जाएगी, यानी लेंथ ये हो जाएगी v1 into dt। अरे भाई साहब डिस्टेंस क्या होता है, वेलोसिटी इंटू टाइम होता ना, ठीक है, इतनी चीज क्लियर है कि नहीं? तो भाई साहब यहां पर जो मास एंटर किया है, मास एंटर किया है dt टाइम में, वो कितना निकल के आ जाएगा सर, जाएगा डेंसिटी इंटू एरिया यानी A1 इंटू लेंथ कितनी है सर, v1 dt। समझ आया, लेंथ कितनी है v1 dt, यानी कि हम लोग बोल सकते हैं, बोल सकते हैं मास को density into volume, density into area into length, यानी कि डेंसिटी इंटू एरिया तो एरिया है, लेंथ को क्या लिख रहे हैं एक तरह से वेलोसिटी इंटू dt लिख रहे हैं ना, वेलोसिटी इंटू dt लिख रहे हैं, ये तो लिख रहे हैं मास को। बेटा मास को क्या लिख रहे हैं, डेंसिटी इंटू वॉल्यूम, वॉल्यूम क्या होता है एरिया इंटू लेंथ, लेंथ को क्या लिख रहा हूं वीडीटी। अब मैं A1 वाले एरिया की बात कर रहा हूं तो यहां पे A1 आ गया, यहां पे वेलोसिटी v1 आ गई, A1 v1। अब यहां की बात करूं तो सर यहां पे वेलोसिटी v2 है, तो dt टाइम में कितना लेंथ चलता सर, v2 dt चलता। तो सर यहां से जो मास एग्जिट करता, मास एग्जिट करता, mass exiting in time dt, dt time में जो मास एग्जिट करता वो कितना होता सर, होता डेंसिटी इंटू वॉल्यूम, वॉल्यूम कितना होता sir, area into length, length कितनी है सर, v2 dt। अरे यही तो बन रहा है, बस यहां पर क्या कर दो, a2 डाल दो, यहां पे v2 डाल दो, वही तो है। अरे इतनी चीज क्लियर है कि नहीं? तो ये क्या आ जाएगा अपने पास, एक तरह से क्या आ जाएगा अपने पास, मास इन टाइम dt। अगर यहाँ पे a1 v1 डाल दोगे तो एंटरिंग वाला मास है, यहाँ पे a2 v2 डाल दोगे तो सर एग्जिटिंग वाला है। तो ये क्या है, mass entering in time dt। dt time में सर जितना मास एंटर कर रहा है उतना ही मास dt टाइम में एग्जिट कर रहा है, यही तो कॉन्सेप्ट है सारा। यानी दिस मास बराबर दिस मास, तो कर दो सर जी, कर दो इक्वेट, चला दो गोली, rho A one V one D T is equal to rho A two V two D T. Ji sir, ji sir, तो डी टी से डी टी मर गए, रो से रो मर गए, तो क्या आ गया A one V one is equal to A two V two. बेटा यही तो पढ़ा होगा, यही तो पढ़ा होगा Equation of Continuity, यही तो पढ़ा होगा क्या, Equation of Continuity, ठीक है ना, यही है। तो सर यहां से क्या पता चलता है, यहां से पता चलता है कि भाई साहब, यहां से पता चलता है क्या कि sir area is inversely proportional to what, velocity. तो एरिया है वो वेलोसिटी के क्या है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल, यानी कि जहां पे एरिया छोटा होगा वहां पे वेलोसिटी ज्यादा होगी। इतनी चीज क्लियर है?
समझ लग रही है बात, ठीक है ना भैया जी? तो डेरिवेशन उम्मीद है आपको समझ आई होगी कैसे करी है, ठीक है। तो ये है Equation of Continuity की डेरिवेशन, ठीक है। अब कुछ टर्म्स है जो कि आपको याद रखनी है। जैसे एक टर्म आती है अपने पास जिसको हम लोग डिस्चार्ज बोलते हैं, ठीक है ना, ये इसको हम लोग वॉल्यूम रेट ऑफ फ्लो भी बोलते हैं, वॉल्यूम रेट ऑफ फ्लो, जिसको आप ऐसे बोल सकते हो वॉल्यूम रेट ऑफ फ्लो का मतलब और क्या होता है सर, वॉल्यूम पर सेकंड, ठीक है। इतनी चीज क्लियर है कि नहीं? एक चीज बताना सर, डेंसिटी तो कांस्टेंट है, चाहे वो इस क्रॉस सेक्शन पे फ्लूइड हो चाहे इस क्रॉस सेक्शन पे, वेरी क्या कर रहा है एक तरह से, वेरी क्या कर रहा है, वेरी क्या कर रहा है, क्रॉस सेक्शन एरिया। और क्या वेरी कर रहा है सर, वेलोसिटी वेरी कर रही है वन we to. कुछ सोचो ना, इसमें और इसमें क्या डिफरेंट है सर, ए वन वी वन ही तो डिफरेंट है, ए टू we to, बाकी रो और डी टी तो क्या है, सेम ही ना अपने पास, ठीक है। तो सर मतलब ये जो ए है और जो वी है वही तो डिफरेंट हो रहा है, बाकी रो और डी टी तो क्या है, इसके और इसके लिए क्या है, सेम ही है भाई। डी टी टाइम में एंटर कर रहा है, डी टी टाइम में एग्जिट कर रहा है, जो डेंसिटी है लिक्विड की यहां पर वो डेंसिटी यहां पर, बस एरिया और वेलोसिटी अलग है, यहां पे एरिया वेलोसिटी अलग है। तो बेटा जो वॉल्यूम रेट ऑफ फ्लो होता है या वॉल्यूम पर सेकंड होता है उसको हम लोग कहते हैं area into velocity, area into velocity. याद रखना ये है एरिया, ये है वेलोसिटी, ये क्या है एरिया, ये है वेलोसिटी। अब सर कहोगे ये कैसे फील नहीं आ रही, बेटा इसकी आप यूनिट्स देखो, एरिया की यूनिट्स क्या होंगी सर, मीटर स्क्वायर होंगी। इसकी यूनिट क्या होंगी सर, मीटर पर सेकंड होंगी। तो जब एरिया इंटू वेलोसिटी करोगे तो यूनिट क्या आएगी इसकी सर, यूनिट क्या आ जाएगी इसकी sir, metre square into metre per second, sir metre cube per second आ रहा है, अरे यही तो आ रही है। तो यही यूनिट किसकी होती है अपने पास, डिस्चार्ज की बोल लो या वॉल्यूम रेट ऑफ फ्लो की बोल लो या वॉल्यूम पर सेकंड बोल लो। वॉल्यूम का मतलब मीटर क्यूब पर सेकंड, यानी कि मीटर क्यूब पर सेकंड, ठीक है। तो हमारे पास जो डिस्चार्ज होता है या वॉल्यूम रेट ऑफ फ्लो बोल लो या वॉल्यूम पर सेकंड बोल लो, ठीक है ना, वो क्या होता है सर, वो होता है A into V, area into velocity. इसको क्यू से भी डिनोट कर देते हैं, किससे डिनोट कर देते हैं, क्यू से, ठीक है। अब इतना बड़ा लिखेंगे नहीं डिस्चार्ज या बोल लेंगे वॉल्यूम रेट ऑफ फ्लो या वॉल्यूम पर सेकंड लिखते नहीं है ऐसे करके बड़ा बड़ा, इसको क्यू से डिनोट कर देते हैं। क्यू का मतलब ही क्या है सर, क्यू का मतलब ही क्या है सर, डिस्चार्ज बोल लो या वॉल्यूम रेट ऑफ फ्लो बोल लो या वॉल्यूम पर सेकंड बोल लो। तो अभी हम लोगों ने क्या चीज सीखी Equation of Continuity से sir, A one V one is equal to A two V two. भाई साहब ये भी क्या हो गया, डिस्चार्ज हो गया।
डिस्चार्ज हो गया, या बोल लो वॉल्यूम रेट ऑफ फ्लो। ये कहां पर है volume rate of flow sir? A one cross section area. A two V two भी क्या हो गया sir? Volume rate of flow. ये कहां पर है sir? A two cross section area पर। यानी कि यहां पर जो वॉल्यूम रेट ऑफ फ्लो है, यानी कि जो वॉल्यूम पर सेकंड है वो कितना है sir? A one V one. यहां पर जो वॉल्यूम पर सेकंड है वो क्या है? ए टू वी टू। यानी कि ये जो वॉल्यूम पर सेकंड है ये एंटरिंग वाला है और ये जो वॉल्यूम पर सेकंड है ये एग्जिटिंग वाला है। और एंटरिंग वाला volume per second is equal to exiting वाला वॉल्यूम पर सेकंड। तो आप ये भी बोल सकते हो क्योंकि डेंसिटी क्या है, फ्लूइड की चेंज नहीं हो रही। अगर डेंसिटी चेंज नहीं हो रही, ठीक है ना, और मास क्या होता है? डेंसिटी इनटू वॉल्यूम, ठीक है ना, मास क्या होता है? डेंसिटी इनटू वॉल्यूम। तो हमको पता है Equation of Continuity क्या कहती है कि मास पर सेकंड जितना एंटर कर रहा है मास पर सेकंड उतना ही एग्जिट कर रहा है। डेंसिटी तो चेंज नहीं हो रही, तो इसका मतलब वॉल्यूम पर सेकंड जितना एंटर कर रहा है वॉल्यूम पर सेकंड उतना ही एग्जिट कर रहा है। समझ आया? अरे देखो मास क्या होता है सर? डेंसिटी इनटू वॉल्यूम, ये तो होता है, ठीक है। मास पर सेकंड, मास पर सेकंड जितना एंटर कर रहा है उतना ही मास पर सेकंड एग्जिट कर रहा है। अब डेंसिटी चेंज हो नहीं रही, इसका मतलब वॉल्यूम भी चेंज नहीं होगा ना, तभी तो मास क्या रहेगा, कंजर्व रहेगा। यानी कि मास पर सेकंड जितना एंटर कर रहा है उतने मास पर सेकंड एग्जिट कर रहा है। डेंसिटी कांस्टेंट, इसका मतलब वॉल्यूम भी क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। यानी कि जितना वॉल्यूम पर सेकंड एंटर कर रहा है उतना ही वॉल्यूम पर सेकंड एग्जिट भी कर रहा है। ये क्या है sir? A one V one क्या है? ये क्या है? वॉल्यूम पर सेकंड ही तो है। अभी तो मैंने क्या बताया, ए इंटू वी को क्या बोलते हैं? डिस्चार्ज बोल लो, वॉल्यूम रेट ऑफ फ्लो बोल लो या वॉल्यूम पर सेकंड बोल लो, ठीक है। तो वॉल्यूम पर second A one V one ये एंटरिंग वाला है और ये ए टू वी टू क्या है? वॉल्यूम पर सेकंड एग्जिटिंग वाला। देखो सेम आ रहे हैं कि नहीं आ रहे? तो यानी कि डिस्चार्ज बोल लो या वॉल्यूम रेट ऑफ फ्लो बोल लो या वॉल्यूम पर सेकंड बोल लो, तो जितना वॉल्यूम पर सेकंड क्या कर रहा है, एंटर कर रहा है, उतना ही वॉल्यूम पर सेकंड क्या कर रहा है, एग्जिट कर रहा है। यानी कि डिस्चार्ज बोल लो या वॉल्यूम पर सेकंड बोल लो या वॉल्यूम रेट ऑफ फ्लो बोल लो, ये क्या रहता है, हमेशा कांस्टेंट रहता है, ठीक है ना। तभी तो आप बोलते हो A one V one is equal to A two, ठीक है ना। इट इज क्लियर है कि नहीं? तो ये क्या हो गया सर? ये हो गया वॉल्यूम पर सेकंड पर सेकंड एंटरिंग। ये क्या हो गया सर? ये हो गया वॉल्यूम पर सेकंड एग्जिटिंग। इस सिचुएशन में समझ आया? कांस्टेंट है, इक्वल है दोनों। और सर ऐसा क्यों बोल पा रहे हैं कि डेंसिटी क्या है, सेम, डेंसिटी वेरी।
जितना ये तो कंजर्वेशन ऑफ मास के ऊपर है ना equation of continuity, density vary नहीं कर रही तो वॉल्यूम भी वेरी नहीं करेगा, यानी जितना वॉल्यूम एंटर कर रहा था पर सेकंड में उतने वॉल्यूम एग्जिट भी करेगा पर सेकंड। तो उम्मीद है आपको ये टर्म समझ आई होगी बेटा, ये टर्म बच्चों को जल्दी समझ नहीं आती है। सर ए इंटू वी होता क्या है? ए इंटू वी बोल लेते हैं डिस्चार्ज, क्यू से डिनोट करते हैं, या वॉल्यूम रेट ऑफ फ्लो या वॉल्यूम पर सेकंड, क्योंकि एक्चुअल में तो भाई साहब जो Equation of Continuity है वो कंजर्वेशन ऑफ मास के ऊपर है। अब मास क्या होता है? डेंसिटी इंटू वॉल्यूम, अब डेंसिटी नहीं वेरी कर रही तो वॉल्यूम भी नहीं वेरी करेगा, यानी कि volume per second entering is equal to volume per second exiting, A one V one is equal to A two V two. चलो इतनी चीज हमको क्लियर हो गई सर जी, साहब जी, साहब जी क्लियर हो गई, साहब जी, साहब जी। तो देखो सर जी, साहब जी अगर क्लियर हो गई है, देखो लल्लू question, water is flowing through two horizontal pipes of different diameter which are connected together. The diameter of the two pipes are 3 centimeter and 6 centimeter respectively. The speed of water in the narrow tube is 4 meter per second than the pipe than the speed of water in the wider tube is. देखो ऐसे करके अपने पास दो पाइप दे रखे हैं, एक ये पाइप है, ये नैरोअर वाला है, और ये वाइडर वाला है पाइप, ये समझो वाइडर वाला पाइप, एक नैरो एरिया वाला पाइप है, एक वाइड एरिया वाला पाइप है, ठीक है ना। इसमें जो फ्लूइड एंटर कर रहा है कितनी रफ्तार से एंटर कर रहा है सर? 4 मीटर पर सेकंड से, 4 मीटर पर सेकंड। तो पूछा है कि सर, ठीक है ना, तो वाइडर ट्यूब वाले में से कितनी रफ्तार होगी सर, ये बताना है, वी कितना हो, ठीक है। इसका एरिया, इसका एरिया निकाल लेंगे। डायमीटर कितना दिया हुआ सर इसका, तो डायमीटर दिया हुआ हमको, इसका डायमीटर कितना दिया हुआ है, डायमीटर दिया हुआ है अपने को, ये जो दिया हुआ है डायमीटर अपने को, बल सही से लिख लेते हैं वरना कुछ पुचड़ हो जाएगा। डायमीटर अपने को दिया हुआ है 3 सेंटीमीटर, और इसका डायमीटर कितना दिया हुआ है सर, इसका डायमीटर कितना दिया हुआ है, इस वाले का डायमीटर, और इस वाले का डायमीटर दिया हुआ है, ये दे रखा अपने को 6 सेंटीमीटर, डबल है, ठीक है। ये इसका डायमीटर है, ये इसका डायमीटर, और यहाँ पर जो वेलोसिटी थी सर, वो वेलोसिटी है अपने पास 4 मीटर पर सेकंड, तो यहाँ की वेलोसिटी पूछी। सिंपल भाई साहब, Equation of Continuity तो लगा ही सकते हैं, बिल्कुल बेधड़क लगा सकते हो, Equation of Continuity आप बेधड़क लगा सकते हो। तो क्या लिखोगे सर, यहाँ का एरिया ए वन मान लेते हैं, यहाँ का एरिया ए टू मान लेते हैं। A one into V one is equal to A two into V two. A one क्या है सर, पाई। अगर अपने को डायमीटर पता होता तो एरिया कैसे लिखते हैं, pi D square by four, यानी कि pi D one square by four. इस डायमीटर को डी वन बोल लेते हैं, इस डायमीटर को डी टू बोल लेते हैं, ठीक है। तो pi D one square by four into velocity कितनी सर, 4 है, is equal to A two pi D two square by four into velocity कितनी है सर, फाइंड करनी है, वी टू फाइंड करना है। अरे भाई साहब वी टू तो फाइंड करना है, वी। तो सर देखो क्या क्या कट जाएगा, पाई फोर पाई फोर निपट जाएंगे। डी वन कितना है सर, थ्री है, तो थ्री थ्री नाइन, ठीक है ना। सेंटीमीटर को मीटर में करने की जरूरत नहीं है क्योंकि कट जाएंगे इधर सेंटीमीटर सेंटीमीटर, ठीक है ना। तो nine into four is equal to D two कितना सर, छः है, six six thirty six into V, तो कितना हो जाएगा अपने पास सर, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, ठीक है ना, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, तो इधर चार से चार कट गया तो वी की वैल्यू कितनी आ गई, एक मीटर। समझ आया? इस तरीके से करते हैं, ठीक है भाई साहब। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, An incompressible liquid is flowing through a horizontal pipe as shown in the figure. The value of speed v is, ठीक है ना, यहां से कितनी स्पीड होगी, इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड फ्लो कर रहा है, समझो इधर से जितना फ्लूइड आ रहा होगा वही तो कुछ इधर जा रहा होगा, कुछ इधर जा रहा होगा, ऐसे तो होगा। यानी कि यहां से जितना वॉल्यूम पर सेकंड, एक तरह से बोल सकते हो वॉल्यूम पर सेकंड जितना यहां से, क्योंकि डेंसिटी तो चेंज कर नहीं रही है, डेंसिटी चेंज कर रही है क्या? नहीं कर रही। तो यहां पर जो डेंसिटी है सबकी डेंसिटी सेम ही तो है, सेम ही तो लिक्विड है। तो जितना वॉल्यूम पर सेकंड यहां से एंटर कर रहा है, एक सेकंड में जितना भी वॉल्यूम यहां से एंटर कर रहा है उतना ही तो एक सेकंड में यहां से और यहां से एग्जिट भी कर रहा होगा। सर अभी तो आपने बताया था मास पर सेकंड, अब एक दे लो मास क्या होता है, डेंसिटी इंटू वॉल्यूम। अगर डेंसिटी नहीं वेरी कर रही तो वॉल्यूम भी वेरी नहीं करेगा, ठीक है। तो जितना वॉल्यूम पर सेकंड, कईयों को लगता है ना कि sir equation of continuity तो ये होता है कि mass per second entering is equal to mass per second exiting. अबे डेंसिटी सेम है तो volume per second entering is equal to volume per second exiting भी तो बोल सकते हो ना प्रभु। A one V one is equal to A two V two. Similarly तो यहां से, यहां से जितना वॉल्यूम पर सेकंड एंटर कर रहा होगा उतना ही तो वॉल्यूम पर सेकंड यहां से एग्जिट कर रहा होगा, दोनों से दो जगह से एग्जिट कर रहा है। तो लिख सकते हो कि volume per second entering is equal to volume per second exiting, ठीक है। इतनी चीज क्लियर है कि नहीं? अब सर एंटर कितना वॉल्यूम कर रहा है, एंटर वॉल्यूम क्या होता है, वॉल्यूम पर सेकंड क्या होता है, A into V, A into V. तो सर एरिया ए हो गया, वेलोसिटी हो गई एट, तो ए इंटू एट, ए भी होता ना, ये एंटर कर रहा है, एग्जिट सर दो जगह से कर रहा है, तो यहां से जो एग्जिट कर रहा है वो क्या हो जाएगा, एरिया कितना सर पॉइंट एट ए, ये पॉइंट एट एट है, ठीक है ना, पॉइंट एट इंटू ए लिखा हुआ है, ठीक है ना, और ये थ्री ए इंटू ए लिखा है। आपको अगर दिखाई नहीं पड़ रहा तो मैंने लिख दिया, ये है ए, ये एरिया है ए, ये एरिया है पॉइंट एट इंटू ए, ये एरिया है थ्री इंटू ए। तो सर यहां पर कितना हो जाएगा, इधर पे कितना एग्जिट कर रहा है, ये कर रहा है sir point eight A into six. भाई साहब एंटर इधर से कर रहा है, एग्जिट दो जगह से कर रहा है ना, तो दोनों का लिखोगे, ठीक है ना। तो यहां से एग्जिट कर रहा है point eight A into six plus plus three A into, भाई साहब एंटर इधर से कर रहा है, एग्जिट दो जगह से कर रहा है, तो दोनों का लिखोगे ना एक साथ, ठीक है। तो ए ए ए ए उड़ा दो, तो देखो वी कितना निकल के आ रहा है, एट इक्वल्स टू ये कितना हो जाएगा, एट सिक्स फोर्टी एट, तो यानी कि four point eight plus three V, ठीक है। एट में से फोर पॉइंट एट चले गए, ठीक है ना, तो कितना बचा, थ्री पॉइंट टू बचा, ठीक है, कितना बचा, थ्री पॉइंट टू, सही किया ना मैंने, एट में से एट सिक्स फोर्टी एट होता ना, फोर पॉइंट एट गए तो अपने पास कितना बचा, थ्री पॉइंट टू बचा। तो थ्री पॉइंट टू को डिवाइड कर रहे हो आप एक तरह से थ्री से, तो आंसर कितना आ रहा है, मोटा मोटी कितना आंसर आ जाएगा, वन पॉइंट वन समथिंग आ जाएगा ना, मोटा मोटी आंसर कितना आ जाएगा, one point one metre per second. Calculation देख लेना एक बार सही किया कि नहीं करिए, एट सिक्स फोर्टी एट, फोर पॉइंट एट माइनस करेंगे three point two, three point two divide by three, one point one something आ जाएगा, ठीक है। चलो ये वाला क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन ऐसा करते हैं, होमवर्क में देखते हैं। वैसे ये NEET में आया था, मैं आपको क्वेश्चन समझा देता हूं क्या है। The cylindrical tube of spray pump has radius r, one end of which has n fine holes, each of radius small r. देखो अपने पास एक सिलेंड्रिकल पंप है, उसका एक एंड का जो रेडियस है वो कितना है, कैपिटल आर है, लेकिन दूसरे एंड पे बहुत सारे छेद हैं छोटे छोटे, ठीक है ना। कितने छेद हैं सर, जो छेद हैं एन छेद हैं, कितने, एन होल्स, और एक होल का जो रेडियस है वो क्या है, स्मॉल आर है। एक होल का रेडियस क्या है, स्मॉल आर है। तो आपसे पूछा जा रहा है कि इस होल से, इस होल से किस स्पीड से लिक्विड निकल रहा होगा, समझो वी डैश से निकल रहा होगा, ठीक है ना, इन होल से जो लिक्विड निकल रहा होगा वी डैश से निकल रहा होगा, तो आपको वी डैश ही बताना है, ठीक है। और यहां से कितने से एंटर कर रहा है सर, वी से एंटर कर रहा है। आप वही चीज करोगे कि वॉल्यूम पर सेकंड, वॉल्यूम पर सेकंड जितना क्या कर रहा है एंटर कर रहा है, उतना ही वॉल्यूम पर सेकंड एग्जिट कर रहा है। तो वॉल्यूम पर सेकंड एंटरिंग क्या हो जाएगा सर, ये हो जाएगा A one V one is equal to A two into V two exiting. A one कितना है सर, पाई इंटू आर का स्क्वायर सर इधर से, और वी वेलोसिटी है is equal to A two. Sir A two area कितना हो जाएगा सर, ये जितने भी होल्स का एरिया होगा, एक होल का एरिया कितना है सर, एक होल का एरिया है अपने पास पाई इंटू स्मॉल आर का स्क्वायर, और कितने होल्स हैं टोटल में सर, एन होल्स हैं, तो यही तो टोटल एरिया बनाएगा ए टू। भाई ये टोटल एरिया कितना होता, सारे होल्स का एरिया के बराबर, ठीक है ना। एन होल्स हैं, एक होल का एरिया पाई आर स्क्वायर है, और वी टू, वी टू तो क्या है, वी डैश, अरे वी डैश की रफ्तार से तो निकल रहे हैं, तो पाई से पाई कट गया, तो वी डैश की वैल्यू कितनी आ गई, V into R square divided by N R square. अरे यार मैंने करा दिया तुम्हें, ये होमवर्क नहीं देना थे, हटाओ। अरे समझ लग रही है बात, उम्मीद है आपको समझ आया होगा, ठीक है। तो यही चीज करनी है, बार बार यही खेल खेलना है, ठीक है। चलो चलो बेटा, अब बात कर लेते हैं किसकी, बर्नौली की इक्वेशन की। किसकी, Bernoulli's equation या बर्नौलीज के प्रिंसिपल की बात वही है। क्या कहता है कि सर मान लो अपने पास ऐसा पाइप है कोई, मान लेते हैं, ठीक है, ये समझो ग्राउंड लेवल है अपने पास, ठीक है, ये क्या है, ग्राउंड लेवल है अपने पास। ये चीज क्लियर है कि नहीं? यहां पर जो एरिया है क्रॉस सेक्शन का वो ए वन मान लेते हैं, यहाँ पे area of cross section A two मान लेते हैं। इसके अंदर कोई फ्लूइड फ्लो कर रहा है, फ्लूइड दिखा देते हैं, फ्लूइड फ्लो कर रहा है, ठीक है भाई साहब, फ्लूइड फ्लो कर रहा है। तो यहां पे वेलोसिटी मान लेते हैं कितनी है पार्टिकल्स की, we one है, यहां पे पार्टिकल की वेलोसिटी मान लेते हैं we to है, ठीक है, इतनी चीज क्लियर है कि नहीं? मान लेते हैं यहां पर, यहां पर प्रेशर क्या है, अब भाई प्रेशर भी तो हो सकता है ना, लिक्विड प्रेशर भी तो डालता है। तो यहां पर जो प्रेशर है वो कितना है सर, पी वन है। यहां पर जो प्रेशर है वो कितना है, प्रेशर है वो कितना है, पी टू मान लेते हैं, हटा देते हैं। यहां का एरिया ए टू है, यहां पे प्रेशर कितना है सर, पी टू है। इतनी चीज क्लियर है कि नहीं? ये जो क्रॉस सेक्शन है ये किसी हाइट, ये किसी हाइट एच वन पे है ग्राउंड से, और ये वाला क्रॉस सेक्शन किसी हाइट S2 है ग्राउंड से। तो भाई साहब बर्नौली पता क्या कहता है? बर्नौली कहता है कि सर साहब जी, साहब जी कि भाई साहब P plus half rho V square, rho क्या है? Density of the liquid, V क्या है? Speed, half rho V square plus rho g h is equal to constant. क्या बोल रहा है कि sir P plus half rho V square plus rho g h is equal to constant, ये बोलता है। सर ये चीजें हैं क्या? क्या है ये चीजें? P होता है अपने पास pressure energy per unit volume. अभी बात करूं क्या क्या है ये, क्या होता है सर? ये होता है kinetic energy per unit volume, half rho V square. और रो जी एच क्या होता है सर? ये होता है potential energy per unit volume. अब साहब जी ये क्या हो गया साहब जी? पी तो हमने प्रेशर पढ़ा था, ये pressure energy per unit volume कैसे हो गया? देखो बेटा होता क्या है, ये जो बर्नौली की इक्वेशन है किसके ऊपर बेस्ड है? Based on, based on conservation of energy. Energy के कंजर्वेशन के ऊपर क्या है ये बेस्ड है। एनर्जी की कंजर्वेशन के ऊपर क्या है ये बेस्ड है। इतनी चीज क्लियर है कि नहीं? एनर्जी के कंजर्वेशन के ऊपर क्या है ये बेस्ड है। तो क्या कह रहा है, एक सेकंड। तो देखो मैंने क्या बताया कि जो Bernoulli's equation है वो कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी के ऊपर बेस्ड है, यानी कि एनर्जी क्या रहेगी, कंजर्व रहेगी। अब सर जो फ्लूइड है उसके पास कौन कौन सी एनर्जी हो सकती है, कौन कौन सी एनर्जी हो सकती है किसी भी टाइम पर? बेटा एक जो फ्लूइड जो कि फ्लो कर रहा है उसके पास तीन टाइप की एनर्जी हो सकती है। एक तो प्रेशर की वजह से एनर्जी हो सकती है, ठीक है ना भाई, क्यों? ऑब्वियस सी बात है भाई साहब, इधर पे जो प्रेशर है P1, तो फोर्स कितनी लग रही होगी सर? P1 into A one. अरे फोर्स क्या होगी? प्रेशर P1 है तो फोर्स कितनी लग रही है? P1 into A one, area cross section A one है ना, तो ऐसे फोर्स लगा रहा होगा, ठीक है ना। अब ये प्रेशर क्या कर रहा है? फोर्स लगा रहा है P1 into A one, ठीक है ना। अब फोर्स, अब ये फोर्स लगा के कुछ लिक्विड को डिस्प्लेस करेगा ना, समझो कुछ लिक्विड को डिस्प्लेस कर दिया होगा उसने, इतना इतना डिस्प्लेस कर दिया होगा, ठीक है ना। कितना सर मान लेते हैं ये डीएक्स डिस्प्लेस कर दिया। कितनी लेंथ चला दिया सर? डीएक्स। अब उस डीएक्स को मैं क्या लिख सकता हूं? अभी सीखा ना कि अगर रो डेंसिटी का लिक्विड है, ठीक है ना, रो डेंसिटी का लिक्विड है, ठीक है, और उसके ऊपर क्या लग रही है? फोर्स लग रही है प्रेशर की वजह से। कितनी फोर्स लग रही है sir? P one into A one. तो सर dt टाइम में कितना डिस्प्लेस कर देगा सर? वो कर देगा we one D T. अभी तो सीखा था, अरे अभी तो सीखा था यहां पर Equation of Continuity में, क्या सीखा था सर? दिखा दो। कितना डिस्प्लेस हो रहा था सर? We one D T हो रहा था। यहां पे कितना होता था sir? V two D T. Similarly यहां पर भी ये जो प्रेशर है, ये जो प्रेशर है उसकी जो फोर्स है P one into A one, वो कितना डिस्प्लेस कर देगी? वो डिस्प्लेस कर देगी we one D T. ठीक है ना, इतनी क्लियर है कि नहीं? वैसे ही यहां पर जो डिस्प्लेसमेंट आएगी जो वो कितनी हो जाएगी सर? वो हो जाएगी अपने पास V two D T, D T time में जो हो जाएगी। और इधर पे जो प्रेशर की वजह से फोर्स लगेगी, ठीक है ना, यहां पे प्रेशर कितना है सर? यहां पे प्रेशर है P2, तो प्रेशर की वजह से जो फोर्स लगेगी वो ऐसे लगेगी। सर आपने ऐसे क्यों लगाई? बेटा मैंने आपको बताया था लिक्विड, लिक्विड जो हमेशा फोर्स लगाता है, या बोलो लिक्विड जो प्रेशर की वजह से फोर्स लगाता है वो हमेशा कंप्रेस करने की कोशिश करता है, हमेशा कंप्रेस। तो यहां से <clears throat> ऐसे लगाएगा और यहां से <clears throat> ऐसे लगाएगा, समझ लग रही है बात? ठीक है। तो यहां से जो प्रेशर की वजह से फोर्स लगी पी वन ए वन, और डिस्प्लेस कितना किया dt टाइम में वी वन डी टी। यहां पे प्रेशर की वजह से फोर्स लगी पी टू ए टू, ठीक है ना, और डिस्प्लेसमेंट कितनी हुई वी टू डी टी। अब एक चीज बताओ, फोर्स है डिस्प्लेसमेंट है, फोर्स किसकी वजह से सर? प्रेशर की वजह से। फोर्स है और डिस्प्लेसमेंट, तो कुछ वर्क हुआ, कुछ वर्क हुआ कि नहीं हुआ? तो वही वर्क क्या होगा? एनर्जी के रूप में जाएगा। तो यानी कि प्रेशर की वजह से भी क्या हो सकती है अपने पास, फ्लूइड के फ्लो के पास एनर्जी हो सकती है, ठीक है। इतनी चीज क्लियर है कि नहीं? दूसरा, अब भाई फ्लूइड के पास क्या है? वेलोसिटी भी है, तो काइनेटिक एनर्जी हो सकती है कि नहीं हो सकती? बिल्कुल हो सकती है सर, ठीक है। तीसरी चीज क्या है, अगर फ्लूइड किसी हाइट पर है उसके पास क्या हो सकती है? पोटेंशियल एनर्जी भी हो सकती है। क्या हो सकती है? पोटेंशियल एनर्जी भी हो सकती है ना। इतनी चीज क्लियर है कि नहीं? उसके पास कौन सी एनर्जी होगी? Potential energy. खुद सोचो ना, अगर आपकी टंकी ऐसे ऊपर छत पे रखी है, आप टंकी में छेद कर दो, पानी इसके नीचे आता ना, किसकी वजह से आ रहा है? तो इसकी वजह से पोटेंशियल एनर्जी थी, पोटेंशियल एनर्जी थी इसलिए पानी रिस के नीचे आ रहा है। समझ लग रही बात? तो एक फ्लूइड के पास तीन एनर्जी हो सकती हैं, एक तो प्रेशर एनर्जी हो सकती है, ठीक है, दूसरा काइनेटिक एनर्जी हो सकती है, तीसरा पोटेंशियल एनर्जी हो सकती है। लेकिन सर आपने यहां पे तो per unit volume, per unit volume, per unit volume लिखा हुआ है। हाँ बेटा, एक्चुअल में जो प्रेशर एनर्जी होती है वो होती है प्रेशर प्रेशर, प्रेशर एनर्जी क्या होगी सर? फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। अरे भाई साहब आपने थर्मोडायनेमिक्स पढ़ी है कि नहीं पढ़ी? थर्मोडायनेमिक्स पढ़ी है कि नहीं पढ़ी केमिस्ट्री में? अभी तो मैंने नहीं पढ़ाई, केमिस्ट्री में पढ़ी है ना आपने। क्या होगा work done by pressure force? अरे गैस में देखा होगा ना पिस्टन पे work done by pressure force क्या होता था? Pressure into volume. अरे यही तो करते थे। अरे आपने देखा होगा भाई जब थर्मोडायनेमिक्स प्रोसेस होते होंगे तो आप कैसे करते थे सर? वर्क डन क्या होता था? Work done by the gas क्या होता था? पीडीवी, प्रेशर इनटू वॉल्यूम। अरे यही होता था पीडीवी। पीडीवी होता था कि नहीं होता था? बहुत छोटा सा वर्क डन डीडब्ल्यू सर ने कराया होगा, वो क्या होता था? P into DV. Work done by pressure force क्या हो जाता था? पीडीवी, यही होता था, ठीक है ना। तो बेसिकली क्या है अपने पास, वही चीज यहां पर है कि भाई साहब जो प्रेशर है, ठीक है ना, उसकी वजह से जो फोर्स आ रही है उसका जो वर्क डन है वो क्या हो जाएगा सर? पीडीवी, ठीक है ना। डीवी क्या बहुत छोटा वर्क डन, मान लेते हैं बहुत छोटा सा वॉल्यूम डिस्प्लेस किया, प्रेशर की वजह से जो फोर्स थी उसने बहुत छोटा सा क्या किया, वॉल्यूम डिस्प्लेस किया, तो प्रेशर की वजह से जो वर्क डन आ जाएगा वो आ जाएगा पीडीवी। वही प्रेशर एनर्जी के लिए रिस्पॉन्सिबल है। प्लस काइनेटिक एनर्जी क्या होगी sir? Half M V square. Potential energy क्या होगी सर? एम जी एच। यही तो क्या है, कांस्टेंट है, यानी कि लिक्विड के पास प्रेशर एनर्जी है क्योंकि वो वर्क कर रहा है प्रेशर का फोर्स, कुछ कुछ काइनेटिक एनर्जी है, कुछ पोटेंशियल एनर्जी है, ठीक है ना। और ये तीनों का समेशन हमेशा क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है। अब सर पर, पर यूनिट वॉल्यूम कैसे बन गया? पर यूनिट वॉल्यूम ऐसे बन गया। आप क्या करो, इसको वॉल्यूम से डिवाइड कर दो। किससे डिवाइड कर दो सर? वॉल्यूम से। वॉल्यूम क्या ले रखा सर आपने? बहुत छोटा ले रखा डीवी, ठीक है ना, भले छोटा वॉल्यूम है लेकिन है तो वॉल्यूम, तो डीवी से डिवाइड कर दो सर, वॉल्यूम उससे डिवाइड कर दो डीवी से। तो सर डीवी से डीवी कट गया तो प्रेशर बन गया, प्लस हाफ, बताओ मास अपॉन वॉल्यूम, वॉल्यूम तो बहुत छोटा सा है लेकिन है तो वॉल्यूम, तो मास अपॉन वॉल्यूम, डीवी क्या है, बहुत छोटा वॉल्यूम है लेकिन है तो वॉल्यूम, तो मास अपॉन वॉल्यूम क्या होता है सर? ये तो डेंसिटी होता है, तो रो बन जाएगा, rho V square, half rho V square plus mgh upon dV, M upon dV क्या होता है सर? मास अपॉन वॉल्यूम, भले वॉल्यूम छोटा सा है तो वॉल्यूम, तो मास अपॉन वॉल्यूम क्या होता है सर? डेंसिटी होता है, ठीक है, रो जी एच इक्वल टू कांस्टेंट। समझ आया कैसे आया? तो बेसिकली जब आपने ये जो प्रेशर की एनर्जी थी पीडीवी, ये जो काइनेटिक एनर्जी थी हाफ एमवी स्क्वायर, ये जो पोटेंशियल एनर्जी थी एमजीएच जो कि कांस्टेंट थी, उसको जब आपने वॉल्यूम से डिवाइड कर दिया ना, तो सिंपल पी रह गया, ये half MV square half rho V square बन गया, ये एमजीएच रो जीएच बन गया।
is equal to constant. तो इसीलिए आप इसको बोलते हैं pressure energy per unit volume, क्योंकि आपने वॉल्यूम से डिवाइड कर दिया। इसको बोलते हैं kinetic energy per unit volume, क्योंकि आपने हाफ एमवी स्क्वायर को डीवी से डिवाइड कर दिया था। इसको बोलते हैं potential energy per unit volume, क्योंकि आपने एमजीएच को डीवी से डिवाइड कर दिया। समझ लग रही बात? तो इस तरीके से आया, यानी कि जो P हो गया ये हो गया pressure energy per unit volume, ये हो गया kinetic energy per unit volume, ये हो गया potential energy per unit volume is equal to constant. समझ लग रही है बात, ठीक है ना? इट इज क्लियर है कि नहीं? तो किसी भी फ्लोइंग लिक्विड के पास तीन टाइप की एनर्जी हो सकती है, प्रेशर एनर्जी हो सकती है, काइनेटिक एनर्जी हो सकती है, पोटेंशियल एनर्जी हो सकती है। वो हमेशा क्या रहेंगी, कांस्टेंट रहेंगी। उनको अगर आप वॉल्यूम से डिवाइड कर दो, जैसे मैंने डीवी से डिवाइड कर दिया, तो प्रेशर रह जाएगा सिंपल। इसको आप pressure energy per unit volume भी बोल सकते हो। हाफ रो वी स्क्वायर को आप kinetic energy per unit volume भी बोल सकते हो। रो जी एच को आप potential energy per unit volume भी बोल सकते हो, इज इक्वल टू कांस्टेंट। अगर आपको ये चीज समझ आई तो प्लीज कमेंट्स में जरूर बताइए, ठीक है, कि कैसे मैं बोल रहा हूं। तो सर अगर ये कांस्टेंट है, अगर ये चीज कांस्टेंट है तो इसको दो जगह लगा सकते हैं सर, यहां पे और यहां पे तो लगा ही सकते हैं, दो जगह लगा सकते हैं। अगर कोई चीज कांस्टेंट होती है तो उसको लगा सकते हो ना हर जगह, ठीक है। तो भाई साहब मैं बोल सकता हूं कि सर क्या P1 plus half rho V1 का square plus rho g H1, P1 plus half rho V1 का square plus rho g H1, ये मैंने कहां पे लगाया सर? ये यहां पे लगाया, इस पॉइंट पर, ठीक है ना, इस वाले पॉइंट पर, इस वाले क्रॉस सेक्शन पर। और दूसरी बार मैं यहां पे लगा देता हूं, ठीक है ना, is equal to, equal to लिख सकता हूं ना क्योंकि कांस्टेंट है, is equal to P two plus half rho V two का स्क्वायर प्लस रो जी। तो इस तरीके से आप Bernoulli's equation को दो पॉइंट्स के बीच में लगा सकते हो, या आप बोलो दो क्रॉस सेक्शन एरिया के बीच में लगा सकते हो। आपने क्या किया, एक बार यहां पे लिख लिया भाई साहब, यहां पे क्या हो जाएगा P one plus half rho V V one का square plus rho g H one, क्योंकि कितनी हाइट पर है, एच वन की हाइट पर, is equal to P two, यहां का प्रेशर पी टू है, plus half rho V two square, यहां पे वेलोसिटी वी टू है, प्लस रो जी एच टू, यहां की हाइट क्या है, ठीक है ना। इस तरीके से आप लगा लेते हो। कोई दिक्कत है? कोई दिक्कत, कोई शंका किसी को? समझ लग रही है बात? तो P1 plus half rho V1 का square plus rho g H one is equal to P two plus half rho V two का square plus rho g H two, rho g H two. इतनी चीज क्लियर है? अरे भाई साहब इतनी चीज क्लियर है? तो ये है अपने पास बर्नौली की क्या इक्वेशन, ठीक है, बर्नौली की इक्वेशन है। अब ये जो बर्नौली की इक्वेशन है इसके एप्लीकेशन बहुत सारे हैं, ऐसे दबा के एप्लीकेशन है। कैसे सर? दबा के एप्लीकेशन। सबसे पहले सर इक्वेशन तो इतनी बड़ी है, लेकिन मैं आपसे एक सिंपल सी चीज पूछूं। मान लो, मान लो कोई पाइप ऐसा है, एक पॉइंट ये है, एक पॉइंट ये है। सुनना मेरी बात को, सुनना मेरी बात को। यहां पे एरिया ए वन है, यहां का एरिया ए टू है, यहां पे वेलोसिटी वी वन है, यहां पे जो फ्लूइड पार्टिकल उसकी वेलोसिटी है इस एरिया पे। अब सर जी दोनों जो पॉइंट्स हैं, ये जो पॉइंट और ये जो पॉइंट, ये तो सेम ही लेवल पे है ग्राउंड से, ये भी एच है और ये भी क्या है, एच है। सर अगर दोनों सेम ही लेवल पर हैं तो अगर मैं दो पॉइंट्स पे लगाऊंगा तो कैसे लगाऊंगा? बर्नौली लगाऊंगा, P1, यहां का प्रेशर P1 मान लेते हैं, यहां का प्रेशर मान लेते हैं कुछ P2, P2 मान लेते हैं। तो सर इधर और इधर लगाऊं बर्नौली तो सर लगाऊंगा P1 plus half rho V1 का स्क्वायर प्लस कितनी हाइट पर है सर, h हाइट पर है, रो जी एच वन लगाता तो एच वन की वैल्यू क्या है सर, एच। यहां पे एच वन भी क्या है सर, एच है, एच टू भी क्या है सर, एच है, क्योंकि दोनों पॉइंट सेम हाइट पर है ग्राउंड से, सेम लेवल पर है, दोनों पॉइंट्स क्या है, सेम लेवल पर है। तो P1 plus half rho V का square plus rho g H one की वैल्यू एच है is equal to P two, यहां का pressure plus half rho V two का स्क्वायर, वी टू का square plus rho g H two, H two की वैल्यू क्या है सर, एच। समझ आया कैसे लगाते हैं दो पॉइंट्स पे? सर इस पॉइंट पे क्या हो जाएगा, P one plus half rho V one का स्क्वायर प्लस हाइट कितनी है, rho g h is equal to P two plus half rho V two का स्क्वायर प्लस रो जी एच। तो इधर से आप देख सकते हो क्योंकि दोनों सेम लेवल पर हैं तो इनके ये रो जी एच रो जी एच कट जाएंगे, सेम लेवल पर हैं तो इनके रो जी एच रो जी एच कट गए, तो अपने पास क्या बचा, P one plus half rho V one का square is equal to P two plus half rho V two का स्क्वायर। तो यहां से आप क्या बोल सकते हो कि सर क्योंकि दो पॉइंट सेम लेवल पर थे, सेम लेवल पर थे, इसका मतलब दोनों के बीच में कोई भी पोटेंशियल एनर्जी की वजह से डिफरेंस नहीं। भाई साहब इसकी potential energy per unit volume है रो जी एच, इसकी potential energy per unit volume है रो जी एच, तो रो जी एच रो जी एच कट जाएंगे ना भाई साहब दोनों साइड इक्वेशन में। तो इसका मतलब, इसका मतलब इन दोनों पॉइंट्स के बीच में अगर बर्नौली लिखूंगा ना तो बस प्रेशर Kinetic energy per unit volume, यहां पे प्रेशर, यहां पे kinetic energy per unit volume, बस यही आएंगी। Potential energy per unit volume तो कट ही जाएंगे। तो इसका मतलब इसके लिए बस P1 half rho V in का स्क्वायर इस पॉइंट पर, इसके लिए P2 plus half rho V2 के स्क्वायर से भी काम चल जाएगा। आपको ये पोटेंशियल एनर्जी वाली टर्म को लिखने की जरूरत नहीं है। क्योंकि क्यों लिखने की जरूरत नहीं है? क्योंकि सर सेम लेवल पर है। तो याद रखना, अगर आप, अगर आप दो पॉइंट्स की बात करते हो जो कि सेम लेवल पर है ग्राउंड से, तो वहां पर आपको बर्नौली इक्वेशन में उनकी potential energy per unit volume वाली चीज को मेंशन करने की जरूरत नहीं, क्योंकि दोनों साइड क्या कर जाएंगी, वो कैंसिल आउट हो जाएंगी। तो इक्वेशन सर इतनी सी भी बन गई। इक्वेशन ये भी बन गई सर कि P plus half rho V square is equal to constant. ये कब बन सकती है सर? जब दो पॉइंट्स क्या हो, when two points, when two points, when two points, जब दो पॉइंट्स की बात कर रहे हो, ठीक है ना, जब दो पॉइंट्स क्या हो आप उसमें लगा सकते हो। कब एप्लीकेबल है? Applicable when two points are at same, आप किन्हीं दो पॉइंट्स के बीच में लगा सकते हो ये इक्वेशन। ये इक्वेशन को देखो, ये जो इक्वेशन है इसको आप किन्हीं दो पॉइंट्स पे लगा सकते हो। आप सर यहां पर और यहां पे लगा सकते हैं, क्यों? क्योंकि सर दोनों सेम लेवल पर हैं ग्राउंड से, तो पोटेंशियल एनर्जी वाली चीज तो कट ही जाएगी इनकी, ठीक है। When two points are at same level from ground बोल लो, ठीक है, इतनी चीज क्लियर है कि नहीं? तो इसका मतलब उसमें पोटेंशियल एनर्जी वाली टर्म नहीं आएगी। तो सर यहां से क्या फील आ रही है, यहां से क्या पता चल रहा है? अब देखो P plus half rho V square is equal to constant, density तो सर चेंज होने नहीं वाली एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर जाने पर, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर जाने में प्रेशर डेंसिटी तो चेंज होने नहीं वाली सर, डेंसिटी तो लिक्विड की चेंज हो नहीं रही है। तो खुद सोचो P plus half rho V square is equal to क्या है, कांस्टेंट है। बेटा बहुत तिलिस्मी चीज निकलने वाली जो आपको ऐसा लगता था आपको हिला देगी अंदर से। आप कहोगे सर ऐसा तो हमको लगता ही नहीं था, ऐसी तिलिस्मी चीज आने वाली भाई साहब। सर डेंसिटी तो कांस्टेंट है, वेरी क्या कर सकता है सर पॉइंट पे? सर प्रेशर वेलोसिटी वेरी कर सकती है। सर इस इक्वेशन के अकॉर्डिंग डेंसिटी तो कांस्टेंट रहेगी हमेशा फ्लूइड की, चाहे यहां पर हो चाहे यहां पर हो। क्या वेरी कर सकता है सर? वेरी कर सकता है प्रेशर और वेलोसिटी। क्यों वेलोसिटी वेरी कर सकती है सर? क्योंकि एरिया चेंज हो रहा है इसलिए वेलोसिटी। हमको पता है कि सर एरिया छोटा होगा तो वेलोसिटी बड़ी होगी, एरिया छोटा होगा तो वेलोसिटी बड़ी होगी, यानी कि हमको देख के पता चल रहा है कि A2 क्या है, छोटा है A1 से, इसलिए V2 क्या है, V1 से बड़ा है। देख के पता चल रहा है, देखकर पता चल रहा है A2 छोटा है तो V2 बड़ा है V1 से। तो सर अगर मैं आपसे पूछूं यहां का प्रेशर P1 है, यहां का प्रेशर P2 है, तो प्रेशर किसका ज्यादा होगा?
यहां की वेलोसिटी ज्यादा है क्योंकि एरिया छोटा है, तो P2 P1 में बताओ प्रेशर किसका ज्यादा होगा? सर हमने तो आज तक किया है, जब पानी की जो वो पाइप होती है उसकी चोंच को दबा दो, यानी कि एरिया छोटा कर दो, लंबी धार जाती है, तब प्रेशर ज्यादा होगा, तभी तो जाती है, यानी कि P2 ज्यादा होगा P1 से। तुमको ऐसा लगता है, लेकिन ऐसा नहीं है, उल्टा है बेटा। P2 का प्रेशर कम है P1 से। बेटा जब हम लोग चोंच दबाते हैं ना तो वेलोसिटी बढ़ती है, इसलिए दूर तक जाता है, ना कि प्रेशर। प्रेशर घटता है, प्रेशर घटता है, प्रेशर घटता है, प्रेशर घटता है। कैसे सर? खुद सोचो ना भाई साहब, अगर ये चीज कांस्टेंट है, ये चीज और ये चीज ऐड करके कांस्टेंट है हमेशा, तो खुद बताओ, खुद बताओ, खुद बताओ, तो सर यहां के लिए ये चीज और यहां के लिए ये चीज दोनों बराबर ही होंगी, ठीक है ना, कांस्टेंट है। देखो P1 plus half rho V1 का square equal to P2 plus half rho V2 का स्क्वायर। खुद सोचो, खुद सोचो कि सर ये V1 है, ये V2 है, हमको पता चल रहा है कि सर एरिया छोटा हो रहा तो V2 बढ़ रहा है। सर अगर V2 is greater than V1 है, ठीक है ना, और ये चीज इसके बराबर है, V2 अगर V1 से बड़ा है तो P2 को P1 से छोटा होना पड़ेगा, तभी तो ये चीज इसके बराबर हो सकती है, वरना कहोगे, वरना खुद सोचो ना ये पॉसिबल हो सकता है क्या? खुद सोचो पॉसिबल हो सकता है क्या? V2 V1 से बड़ा है, यानी कि ये टर्म इस टर्म से बड़ी है। भाई V2 V1 से तो बड़ा है ना भाई, एरिया छोटा है तो V2 बड़ा होगा V1 से, ये तो पता ही है। तो सर याली टर्म इस टर्म से बड़ी है, और जो तुम्हें फील होता है, तुम्हें क्या फील होता है कि सर यहां का प्रेशर भी ज्यादा होना चाहिए, हम जब चोंच दबाते हैं लंबा जाते हैं तो प्रेशर, तो तुम्हें क्या फील होता है सर हम चोंच दबाते हैं तो आगे तो सर दूर तक जाता तो प्रेशर ज्यादा होना चाहिए। तो तुम्हारे अकॉर्डिंग अगर P2 P1 से बड़ा हो जाता, देखो ये तो बड़ा ही है इससे, अगर P2 P1 से बड़ा हो जाता तो ये चीज इसके बराबर हो सकती है कभी? भाई ये भी इससे बड़ा है, ये भी इससे बड़ा है, तो ये चीज ये चीज बराबर हो सकती है कभी? नहीं। तो बराबर कब हो सकती है सर? ये चीज इससे बड़ी है, ये तो पक्का है, तो इसका मतलब P2 P1 से छोटा होगा तभी ये चीज इसके बराबर हो सकती है। समझ लग रही है बात? समझ लग रही है बात? इसका मतलब when, when velocity increases, इस केस में when velocity increases pressure decreases and vice versa. Vice versa का मतलब उल्टा। अरे समझ लग रही बात? यानी कि जब क्या करेगा, वेलोसिटी इंक्रीज करेगी प्रेशर डिक्रीज करेगा, वेलोसिटी डिक्रीज करेगी प्रेशर इंक्रीज करेगा। समझ लग रही बात? तो इसका मतलब P2 का जो प्रेशर होगा, P2 पे जो प्रेशर होगा, मतलब इस पॉइंट पे जो प्रेशर होगा P2, वो क्या होगा, कम होगा किससे, P1 पे। हमें उल्टा लगता है, हमें लगता है सर चोच दबाएंगे प्रेशर ज्यादा निकलेगा, वेलोसिटी ज्यादा होती है, वेलोसिटी ज्यादा तो प्रेशर कम, तो P2 कम P1 ज्यादा, ठीक है ना। ये समझ आ गया ना? क्योंकि ये चीज अगर इसके बराबर होनी है, ये चीज ऑलरेडी बड़ी है इससे, तो ये चीज छोटी होगी इससे, ये बड़ा होगा, ठीक है ना। इतनी चीज क्लियर है? अगर आप लोगों को ये चीज भी समझ आई हो तो जरूर कमेंट्स में बताइए, जरूर, ठीक है। तो समझ आया? तो अगर दो पॉइंट सेम लेवल पर हैं तो उनकी पोटेंशियल एनर्जी लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि कटी जाएंगी, तो आप इतने से भी काम चला लो, P plus half rho V square is equal to constant. इतनी चीज क्लियर है कि नहीं? P plus half rho V square is equal to constant, समझ लग रही है बात? और, और मेरी बात सुनना बेटा, और मेरी बात सुनना, और हमको यह भी समझ आया कि सर जहां पर वेलोसिटी डिक्रीज कर रही होगी वहां पर प्रेशर इंक्रीज कर रहा होगा, ठीक है, और जहां पर वेलोसिटी इंक्रीज कर रही होगी वहां पर प्रेशर डिक्रीज। तो देखो यहां पे वेलोसिटी ज्यादा P2 यानी प्रेशर कम, यहां पे वेलोसिटी कम प्रेशर ज्यादा। तो अगर आपको ये चीज चमकी तो जरूर बताइए बेटा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत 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 ज्यादा, ठीक है ना। चलो अब ये जो चीज सिखाई है इसी के ऊपर अपने पास एक एप्लीकेशन है। अरे हमने अभी सीखी ना P plus half rho V square is equal to constant, यानी दो पॉइंट्स अगर सेम लेवल पर हो तो पोटेंशियल एनर्जी वाली चीज लिखने की जरूरत नहीं है, कांस्टेंट। सिखाई है कि नहीं सिखाई बेटा? जो चीज बता रहा हूं बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए तसल्ली से बता रहा हूं, आराम से, कुछ भी छोड़ नहीं रहा, तसल्ली से बता रहा हूं, आराम से ध्यान से सुनना। तो इसके ऊपर बेस अपने पास जो सबसे पहली एप्लीकेशन आ जाती है, फर्स्ट एप्लीकेशन, एप्लीकेशन कर रहे हैं हम, फर्स्ट एप्लीकेशन आ जाती है, उसको हम लोग बोलते हैं Venturimeter. कौन सी मीटर? Venturimeter, Venturimeter बोलते हैं फर्स्ट एप्लीकेशन। सर ये कैसा दिखता है? ये ऐसा दिखता है, Venturimeter ऐसा दिखता है। तो सर क्या होगा Venturimeter में? पानी फ्लो कर रहा होगा। सर ये है एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, A1 मान लेते हैं। यहां पर ये एरिया पतला दिख रहा है, इसके एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन को क्या मान लेते हैं, A2 बोल देते हैं। यहां पर आपको दो नली मिल जाएंगी, नली मतलब ऐसे करके ऊपर ऐसे लगी होंगी, यहां पर भी एक नली लगी होगी ट्यूब, यहां पर भी एक ट्यूब लगी होगी। सर अब इस ट्यूब का क्या काम है? इस ट्यूब की हेल्प से हम लोग प्रेशर बताते हैं कि सर इस क्रॉस सेक्शन पर और इस क्रॉस सेक्शन पर प्रेशर क्या होगा, ठीक है ना। इस ट्यूब की हेल्प से हम लोग क्या बताते हैं, प्रेशर बताते हैं। क्या बताते हैं? प्रेशर बताते हैं। तो समझो सर एक ये पॉइंट है, एक ये पॉइंट हो गया, सर एक ये पॉइंट हो गया, दोनों सर पॉइंट क्या है सर, सेम ही लेवल पर है। अगर सर सेम लेवल पर है ग्राउंड से, देखो एच हाइट एच हाइट, तो सर इतनी ही इक्वेशन काम आ जाएगी। समझ लग रही है बात, इतनी चीज क्लियर है कि नहीं? तो Venturimeter जब भी होगा तो वो दोनों पॉइंट्स अपने पास सेम लेवल पर होंगे, तो पोटेंशियल एनर्जी चीज वाली चीज को लिखने की जरूरत नहीं है। तो पोटेंशियल एनर्जी वाली चीज को लिखने की जरूरत नहीं है। तो अपने पास क्या क्या आएगा, प्रेशर आएगा, हाफ रो वी स्क्वायर आएगा। तो सर मान लेते हैं यहां पर जो वेलोसिटी है v1 है, यहां पे वेलोसिटी क्या है, v2 है। अब सर प्रेशर कैसे बताएंगे, प्रेशर कैसे बताएंगे? मान लेते हैं इस पॉइंट पे प्रेशर क्या है, कौन सा है कलर, P1। इस पॉइंट पे प्रेशर P1 है और इस पॉइंट पे प्रेशर क्या है, P2 है। अगर वो आपको प्रेशर दे दे पॉइंट पर P1 P2 तो बहुत बढ़िया बात। अगर वो पॉइंट पे प्रेशर ना दे, अगर वो पॉइंट पर प्रेशर ना दे, जैसे इस पॉइंट पे प्रेशर क्या है, P1 है, इस पॉइंट पे प्रेशर P2 है, अगर वो ना दे तो आप नली के अंदर जो लिक्विड होगा उसके हिसाब से प्रेशर बता सकते हो। सर कैसे? मान लेते हैं इस नली के अंदर जो फ्लूइड है, यही वाला फ्लूइड इसके अंदर भरा होगा, ठीक है ना, ये ऐसे, ठीक है ना, इसके अंदर सर इतनी हाइट पे है, कितनी हाइट है सर इसकी हाइट, कुछ h1 है, और इसके अंदर कुछ हाइट h2 है, इसके अंदर कुछ h2 हाइट तक भरा होगा। हमको सर पता चल रहा है, ऑब्वियस सी बात, अभी सीखा P, P plus half rho V square is equal to constant. हमको पता है सर यहां का एरिया A1 है, यहां का एरिया A2 है, ठीक है ना। वेलोसिटी किधर ज्यादा होगी, V2 की V1? सर V2 ज्यादा होगी V1 से, तो ऑब्वियस सी बात है P2 ज्यादा होगा कि P1 होगा। अभी सिखाया कि वेलोसिटी ज्यादा है तो प्रेशर कम होगा, तो यानी कि P2 क्या होगा, लेस देन क्या होगा P1, यानी कि यहां का सर प्रेशर ज्यादा होगा, यहां का प्रेशर कम होगा। तो मैं बोल सकता हूं कि जो हाइट H1 होगी, ठीक है ना, इस वाली नली की, वो क्या होगी, ज्यादा होगी इससे H2 से। सर ये जो हाइट है यही तो प्रेशर को डिनोट करती है। कैसे सर, कैसे? क्यों भाई साहब, यहां का जो प्रेशर P1 होगा वो बेसिकली होगा क्या, P1 क्या होगा सर, टॉप पे तो प्रेशर क्या है, P नॉट है, यहां पर भी टॉप पे प्रेशर क्या है, ऊपर से खुली ना P नॉट, तो सर यहां पे प्रेशर कितना हो जाएगा सर, यहां पे प्रेशर कितना हो जाएगा sir, P naught plus rho g H, ठीक है ना। तो P1 की वैल्यू क्या हो जाएगी, P naught plus rho g H, ठीक है ना। आप कहोगे सर यहां पे आपने प्रेशर बोला, आप तो यहां की बात कर रहे हो बेटा, यहां से यहां पर प्रेशर इतना ज्यादा वो नहीं होता कि ज्यादा वेरी करे, तो जो यहां पे प्रेशर होता है ना लगभग लगभग वही प्रेशर यहां पर, ठीक है ना। ये इतना नहीं होता, ठीक है ना, कि यहां से लेकर यहां तक प्रेशर इतना वेरी करे, तो जो यहां पे प्रेशर होता है वही लगभग लगभग प्रेशर इस पॉइंट पर भी प्रेशर है, ठीक है ना। तो ऊपर प्रेशर पी नॉट है, यहां पर प्रेशर कितना होगा, P naught plus rho g H one. तो जो यहां पर प्रेशर है वही प्रेशर क्या है यहां पर, यानी कि इस पूरे क्रॉस सेक्शन पर जो प्रेशर रहता है वो क्या रहता है, सेम रहता है। यानी कि इस पॉइंट पे, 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 हर जगह प्रेशर क्या होगा, सेम होगा, वही होगा जो यहां पर है। समझ लग रही बात, ये कंसेप्चुअल है, ठीक है ना। जब आप, आप तो चलो इंजीनियरिंग नहीं करोगे, आप जाओगे ना तो जब Venturimeter को देखोगे, मैंने तो देखा ही हुआ है, मेरी तो सिविल इंजीनियरिंग थी, मैंने तो ये सब खुद किया हुआ प्रैक्टिकल में, सामने सामने, ठीक है ना। हमारा तो खुद सोचो ना, हमें तो डैम्स डूम्स वाला काम होता था कि भाई डैम इतना फ्लूइड का प्रेशर झेल पाएगा नहीं झेल पाएगा, तो हम तो पूरे इसी में लगे रहते थे, ठीक है। तो जो यहां पे प्रेशर वही प्रेशर यहां पर, ठीक है। तो यहां पे प्रेशर कितना है sir, P naught plus rho g H one. तो पी वन की वैल्यू कितनी होगी, P naught plus rho g H one. P two कितना हो जाएगा sir, P two, P two हो जाएगा P naught plus rho g H two. अरे भाई साहब पी नॉट, तो यहां पर पॉइंट पे प्रेशर कितना हो जाएगा, P naught plus rho g H two. इतनी चीज क्लियर है कि नहीं? तो पी वन पी टू आपको आ गए समझ, पी वन पी टू आ गए, ठीक है। तो बस अब आप क्या करो, इस पॉइंट और इस पॉइंट पे याली इतना सा पोर्शन बर्नौली का लगा दो, क्योंकि इसमें पोटेंशियल एनर्जी वाली तो लगाने की जरूरत है नहीं। तो क्या लगा सकते हो sir, P one plus half rho V one का स्क्वायर इस पॉइंट पर is equal to P two plus half rho V two का स्क्वायर, ठीक है। पी वन की वैल्यू कितनी है सर, पी वन की वैल्यू है P naught plus rho g H one, ये पी वन की वैल्यू है, ठीक है। ये किसकी वैल्यू है, पी वन की वैल्यू है P naught plus rho g H one plus half rho V one का square is equal to P two की वैल्यू कितनी है sir, P naught plus rho g H two plus half rho V two का स्क्वायर, ठीक है। तो पी नॉट से पी नॉट चला गया, डेंसिटी तो कांस्टेंट है तो डेंसिटी डेंसिटी उड़ गई, ठीक है। तो यहां से क्या आ गया, यहां से आ गया कि we to का square is equal to V one का स्क्वायर प्लस जी, रो भी उड़ गया, एच टू को इधर लेके चले जाओ तो g H one minus H two. अब सवाल में अगर आपको एच वन और एच टू दे रखा हो, बहुत बढ़िया बात, ठीक है ना, तो H one minus H two इधर आ जाएगा। लेकिन अगर आपको सवाल में H one minus H two नहीं दे रखा, जनरली सवाल में पता क्या देता है, दोनों के बीच का डिफरेंस दे देता है, ये और ये, इन दोनों के बीच का डिफरेंस दे देता है जनरली, ठीक है ना, यानी कि एच ये देगा सवाल में, यानी कि H one minus H two क्या है, एक तरह से एच है। एच क्या है, दोनों नलियों के बीच में जो लेवल्स है ना उनका डिफरेंस, एक में कितने हाइट तक है, एच वन हाइट तक है, एक में फ्लूइड कितने हाइट तक है, एच टू हाइट तक है। तो H one minus H two यानी कि दोनों जो नली है, जो ट्यूब्स हैं, उसमें जो फ्लूइड का लेवल का जो डिफरेंस है, यानी कि जो हाइट का डिफरेंस है, वो दे रखा होगा। क्या दे रखा होगा सवाल में सर? आपको दोनों नलियों में, दोनों नलियों में जो फ्लूइड भरा हुआ है उनकी जो हाइट का वो डिफरेंस दे रखा होगा। जनरली सवाल में यही देते हैं। अगर आपको H one S two show कर दे तो बहुत अच्छी बात है, H one minus S two कर लेना यहां पर, ठीक है ना। वरना जनरली क्या दे रखा है, एच दे रखा होता है। तो H one minus S two को क्या लिख सकता हूं मैं सर, एच लिख सकता हूं। तो we to का square is equal to V one का स्क्वायर प्लस, अच्छा ये टू भी है ना, टू, टू भी आएगा यहां पर, ठीक है ना, टू भी थे ना, ये टू और ये टू, तो we to का square is equal to V one का स्क्वायर प्लस टू जी। अगर आपको H one minus S two दे रखा है सवाल में, यानी कि एच दे रखा है, आपको एच वन और एच टू नहीं दिया हुआ, क्या दे रखा है, सीधा बोल दिया कि सर इनके बीच का जो डिफरेंस है वो एच है, तो आप direct H one minus S two को क्या लिख दो, एच लिख दो, ये भी चलेगा, ठीक है, और ये भी चलेगा। अगर आपको एच वन और एच टू दे रखे हैं तो ऐसे कर लो, H one minus S two कर लो। अगर आपको डिफरेंस दे रखा है तो H one minus S two की जगह क्या कर लो, एच कर लो। समझ आया, ठीक है ना। याद रखना we to क्या है, छोटे वाले एरिया की वेलोसिटी, वही तो बड़ी होगी, तो we to का square is equal to V one का स्क्वायर प्लस टू जी एच। थोड़ा थोड़ा वैसा लग रहा ना, V square is equal to U square plus two S, उसी टाइप का देखो, है ना। तो ये इंपॉर्टेंट चीज है। कैसी चीज है, इंपॉर्टेंट चीज है। ये पहली एप्लीकेशन है Venturimeter. कौन सा मीटर, Venturimeter. तो भाई साहब हमको इतना समझ आ गया कि Venturimeter क्या है, ये किसके ऊपर बेस्ड है, ये Bernoulli's equation के ऊपर बेस्ड है। तो अपने को जो इंपॉर्टेंट चीज याद रखनी है भाई साहब, वो क्या याद रखनी है, एक तो ये इक्वेशन बहुत इंपॉर्टेंट है और ये भी कर सकते हो याद रखना। अगर अपने को एच वन और एच टू दे रखे हैं तो ये लगा लो, अगर अपने को हाइट डिफरेंस दे रखा है, डायरेक्ट एच दे रखा है, तो आप ये लगा लो, आपकी मर्जी, ठीक है। अब देखो इसमें और एक चीज क्या पूछी जा सकती है सर, इसमें आपसे डिस्चार्ज पूछा जा सकता है, ठीक है ना, डिस्चार्ज, या बोल लो रेट ऑफ फ्लो पूछा जा सकता है, volume rate of flow, volume rate of flow भी पूछा सकता है Venturimeter. तो सर हमको तो पता है जो डिस्चार्ज होता है या वॉल्यूम रेट ऑफ फ्लो होता है वो क्या होता है, area into velocity, area into velocity, यही तो होता है। अब हमको पता है कि sir A one into V one जो यहां का डिस्चार्ज होगा वही तो यहां का डिस्चार्ज होगा, यानी A one into V one equal to A two into V two. अरे Equation of Continuity तो लगेगी ना, तो A one into V one is equal to A two into V two. और हमारे पास एक इक्वेशन और आई है कि वी टू का स्क्वायर, वी टू का square is equal to V one का स्क्वायर प्लस टू जी एच। अरे भाई साहब ये आई है। अब देखो हमारे पास क्या है, सुनना मेरी बात बेटा, हमारे पास क्या है, दो इक्वेशन है, दो वेरिएबल है। वेरिएबल क्या है, वी वन और वी टू। वेरिएबल क्या है, V one and V two. V one V two variable है और दो इक्वेशन है। तो आप इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करके कोई भी एक वेरिएबल निकाल सकते हो, पहले निकाल सकते हैं सर। जैसे हम लोग क्या करते हैं, ये निकाल लेते हैं, वी वन ही निकाल लो, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं। वी वन निकालने के लिए क्या करोगे, वी वन निकालने के लिए क्या करोगे आप, आप वी, वी वन को वी टू को क्या पुट कर दोगे? अगर आपको वी वन निकालना है, यहाँ पे वी वन निकालना तो वी टू क्या पुट कर दोगे सर? वी टू को पुट कर सकते हैं वी वन का स्क्वायर प्लस टू जी एच का अंडर रूट। लो भाई साहब इसको यहां पुट कर दो वी टू की जगह, तो हो जाएगा A one V one equal to A two, V two को ये पुट कर दिया, under root of V one का square plus two G H, squaring both side कर दो भाई, ए वन का स्क्वायर वी वन का square is equal to A two का स्क्वायर, और ये कितना आ जाएगा वी वन का square plus two G H. अरे समझ लग रही बात। तो हमको तो क्या निकालना है, वी वन का स्क्वायर निकालना है। क्या निकालना प्रभु, वी वन का स्क्वायर, वी वन निकालना बेसिकली। भाई साहब वी वन क्या आ जाएगा, वी वन आ जाएगा अपने पास, अगर यहां पे कायदे से करोगे, किससे करोगे, कायदे से करोगे, तो यहां से देखो इधर लेके आओ तो A one minus A two का होल स्क्वायर, वी वन का square is equal to A two का स्क्वायर इंटू टू जी एच। भाई साहब ये हुआ, ठीक है। तो वी वन निकालो, वी वन कितना है निकल के आएगा सर, वी वन जो निकल के आएगा वो आ जाएगा अपने पास A two under root of two G H divided by A one का स्क्वायर माइनस ए टू का। अरे भाई साहब यही आ रहा है, ये वी वन आया। हमको वी वन फाइंड नहीं करना था, हमको फाइंड करना था क्या, डिस्चार्ज। अब सर डिस्चार्ज तो यही है, क्यों ए वन वी वन बोल लो या ए टू वी टू लो, हमने वी वन फाइंड कर लिया, अगर उसको ए वन से मल्टीप्लाई कर दो तो यही तो आंसर हो जाएगा। तो सर क्यू कितना हो जाएगा, क्यू हो जाएगा अपने पास ए वन इंटू वी वन की वैल्यू ये आई, यानी कि A two under root of two G H divided by A one का स्क्वायर माइनस ए टू। ये भी आपको याद रहे तो ज्यादा बेटर है, क्योंकि पेपर में इतना टाइम होता नहीं है कि आप इतना बैठ के निकालो। आप क्या करो, इसको याद रखो। क्या याद रखेंगे सर, ये याद रखना है।
ये फॉर्मूला आपको याद रखना है डिस्चार्ज का Venturimeter में। इतनी चीज क्लियर है कि नहीं? तो A one A two under root of two G H divided by A one का स्क्वायर माइनस ए टू का स्क्वायर, सिंपल है, ठीक है। अब देखो आपने वी वन निकाल लिया तो वी टू भी तो आप निकाल ही सकते थे, कोई बड़ी चीज नहीं। अब देखो इसके ऊपर कुछ बेस्ड क्वेश्चन कर लेते हैं। इससे पहले मैं आपको बता दूं मैंने क्या क्या लिखवाया। ये मैंने ये लिखवाया, Equation of Continuity लग सकती है बिल्कुल सर, Equation of Continuity लग सकती है बिल्कुल, ठीक है ना, बिल्कुल लग सकती है। ये वाला फॉर्मूला बता दिया, वी टू का स्क्वायर इक्वल टू वी वन का स्क्वायर प्लस टू जी एच, जहां पे एच क्या है दोनों के बीच का height difference. Rate of flow को हम लोग क्यू कहते हैं, ठीक है ना। A one V one equal to A two V two, यही क्यू है। और क्यू अभी कितना निकला सर, ये निकला। तो आपको ये मैंने एक तरह से फॉर्मूले बना के रख दिए, आपको ये याद रखने हैं। क्या रखने हैं? याद रखने हैं, ठीक है ना। इतनी चीज क्लियर है कि नहीं? तो जल्दी से क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन कैसा आता है। क्वेश्चन ये है अपने पास, the speed of water at x is 30 centimetre, ठीक है ना। यहां पर जो स्पीड है वो कितनी है भाई? यहां पर जो स्पीड है वो है अपने पास कितनी, 30 सेंटीमीटर, ठीक है भाई साहब। Find the speed of water at Y, यहां पर बतानी है कि यहां पर इस क्रॉस सेक्शन पर कितनी स्पीड है। इस क्रॉस सेक्शन पे स्पीड पूछी है, यानी कि वी टू पूछा हुआ है। वी वन कितना दे रखा है अपने को, 30 सेंटीमीटर पर सेकंड, ठीक है ना। वी वन कितना दे रखा है अपने को, 30 सेंटीमीटर पर सेकंड दे रखा है, ठीक है भाई साहब। वी वन कितना दे रखा है, ठीक है ना, 30 सेंटीमीटर पर सेकंड अपने को वी टू फाइंड करना है। और दोनों में हाइट डिफरेंस दे रखा है। If the difference in heights of two columns of water is 2 centimetre, ये हाइट डिफरेंस दे रखा है। तो सीधा फॉर्मूला आप लगा सकते हो सर, हमको याद है वी टू का square is equal to V one का स्क्वायर प्लस टू जी एच। वी टू पूछा हुआ है, वी वन का स्क्वायर, वी वन कितना है सर, 30 है, 30 सेंटीमीटर का स्क्वायर, सब कुछ सेंटीमीटर में ही है, ठीक है ना, सब कुछ क्या है सेंटीमीटर में है, तो 30 का स्क्वायर हो जाएगा अपने पास, 30 का स्क्वायर प्लस 2। अब जी तो अपने पास किसमें होता है, मीटर पर सेकंड स्क्वायर, मीटर पर सेकंड स्क्वायर में होता है, तो इसको क्या कर लो, सेंटीमीटर में कर लो, तो इंटू 10, ठीक है ना, इंटू 100। तो भाई साहब जी वैसे हम लोग क्या लेते हैं, 10 लेते हैं ना, 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, तो सेंटीमीटर करो तो 10 इंटू 100, ठीक। हाइट कितनी है, 2 है अपने पास, तो ये आ जाएगा अपने पास वी टू का स्क्वायर इज इक्वल टू 900 आ गया प्लस 2 इंटू 2 4, यानी कि 4000। तो वी टू कितना बन गया, 4900, तो इसका स्क्वायर यानी रूट कितना बन जाएगा, 70, 70 सेंटीमीटर पर सेकंड इज आंसर।
अरे समझ आया? सिंपल सा फॉर्मूला लगाया, Venturimeter का आंसर निकाल। अब जरूरी नहीं ये जो नली है जो अपने को ऊपर दे रखी है वो ऊपर ही हो, नीचे भी हो सकती है, ठीक है ना। और अगर होंगी तो उनमें मरकरी भरा होगा, ठीक है। जैसे कि अपने पास क्वेश्चन ये रहा, अपने पास ऐसा क्वेश्चन भी आ सकता है कि भाई साहब जो नली है वो जरूरी नहीं ऊपर वर्टिकल की ओर हो, ऐसे नीचे भी हो सकती है, ठीक है ना, जैसे ये। अब जब भी इस टाइप का होगा तो उसमें मरकरी भरा होगा, क्या होगा? मरकरी भरा होगा। तो उसमें जो अपने को दे रखा होगा, यहां पे क्या है अपने पास, कुछ एच वन हाइट है, यहां पर क्या है, एच टू है। दिखाई पड़ रहा है अपने को? दिखाई पड़ रहा है कि नहीं दिखाई पड़ रहा? इतनी चीज क्लियर है कि नहीं? तो आप देख रहे हो कि ये जो कॉलम है, ये जो कॉलम है, यहां पे दोनों मरकरी, दोनों कॉलम में जो मरकरी है वो सेम है क्या? सेम लेवल पे है क्या? सेम लेवल पर नहीं। आप देखो ना, मरकरी कौन है सर? मरकरी तो ये है, ये मरकरी, मरकरी है। क्या दोनों कॉलम में मरकरी सेम है, सेम लेवल पर है? नहीं सर, इसमें ज्यादा है, इसमें कम है, इसमें ज्यादा है, इसमें कम है। अगर दोनों कॉलम में मरकरी सेम लेवल पर नहीं है, दोनों कॉलम में मरकरी सेम लेवल पर नहीं है, यानी कि मतलब प्रेशर दोनों जगह सेम नहीं है, यानी कि इस पॉइंट का प्रेशर और इस पॉइंट का प्रेशर, थोड़ी सी डायग्राम ऐसी बन गई है, ये इधर आना था, ये वाली चीज इधर आनी थी, प्रेशर सेम नहीं है, यहाँ प्रेशर कुछ P1 होगा, यहाँ पर प्रेशर कुछ, तो वही चीज अपने पास, फॉर्मूला क्या लगा दोगे, V2 का square is equal to V1 का स्क्वायर प्लस टू जी एच, फॉर्मूला यही लगाना है। एच क्या है? डिफरेंस है। एच क्या है अपने पास? डिफरेंस है। तो हमको ये डिफरेंस ऑफ टू कॉलम्स निकालना है, डिफरेंस ऑफ टू कॉलम्स निकालना है। लगा दो फॉर्मूला, क्या लगाएंगे? The area of cross section of wide and narrow portions of the tube are 5 and 1 centimeter, यानी कि इसका जो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है, ये वाला जो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है ये कितना है? 5 सेंटीमीटर स्क्वायर, और जो नैरो वाला है वो कितना है अपने पास? 1 सेंटीमीटर। थोड़ी सी फिगर गलत बनाई है अपने टाइपराइटर भाई साहब ने, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। Respectively, the rate of flow of water through the tube is 500 centimeter cube per second. Find the difference in height of the two columns. अब देखो इसने डायरेक्ट हमको रेट ऑफ फ्लो ही दे दिया, तो अपने को ये सब लगाने की जरूरत ही नहीं है। क्या ये फॉर्मूला लगाने की जरूरत है क्या? जरूरत ही नहीं है। क्या लगा दो भाई साहब? डायरेक्ट उसने रेट ऑफ फ्लो दे दिया। क्यू क्या होता है सर? अभी सीखा, A one A two under root of two G H divided by A one का स्क्वायर माइनस ए टू का स्क्वायर, ये दे दिया डायरेक्ट।
दे दिया कि नहीं भाई साहब? रेट ऑफ फ्लो कितना दे रखा है, 500 सेंटीमीटर के ऊपर सेकंड, सबको सेंटीमीटर में दे रखा है, तो आ जाता 500, A one into A two कर देते, ए वन कितना है अपने पास 5, ए टू कितना है 1, तो 5 इंटू वन फाइव हो जाता, अंडर रूट ऑफ 2। जी की वैल्यू क्या लेनी है सर, 1000 लेनी है क्योंकि सेंटीमीटर में लेना अपने को। एच फाइंड करना है, ए वन का स्क्वायर माइनस ए टू का स्क्वायर, यानी 5 का स्क्वायर 25 माइनस 1 यानी कि 24, ठीक है। यह आ जाता अपने पास 100। बताओ सॉल्व करके कितना आएगा, स्क्वायरिंग बोथ साइड कर दो, ये हो जाएगा 2 into thousand into H divided by 24। H क्या है, यही तो क्या है अपने पास डिफरेंस है ना, यही तो फाइंड करना है। तो भाई साहब तीन जीरो से तीन जीरो उड़ गए, ठीक है ना, और ये आया अपने पास कितना 5। एच की वैल्यू कितनी आ रही है, ये आ रही है 24 इंटू फाइव, तो फाइव फोर जा twenty, five ten eleven twelve, one twenty centimetre. अपने को तो आंसर किसमें चाहिए, मीटर में चाहिए, तो डिवाइडेड बाय 100 करोगे तो आंसर कितना आ जाएगा अपने पास, 1.2 मीटर। तो बेटा देखो ये वाला फॉर्मूला भी डायरेक्ट काम आ गया जो आपको सिखाया था यहाँ पर। अगर आपको फॉर्मूला नहीं याद होता तो आप क्या करते भाई, लटके रहते। कैसे लटके रहते, पहले आप इसे यूज करते, फिर आप इसे यूज करते, फिर आप क्या निकालते, डिस्चार्ज निकालते, फिर आप जाके पहुंचते, लंबा कंसेप्ट होता। लेकिन अगर अपने को डायरेक्ट फॉर्मूला ही याद है फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है, फिर तो कोई दिक्कत नहीं है। आपने क्या किया, फॉर्मूला लगा दिया, Q बराबर A one A two under root two G H, A one का स्क्वायर माइनस ए टू का स्क्वायर। और एच क्या है, एच है हाइट डिफरेंस जो कि फाइंड करना था, ठीक है ना। एच क्या अपने पास हाइट डिफरेंस है, ठीक है। चलो इतनी चीज क्लियर है, चलो बहुत बढ़िया। तो ये था अपने पास एक एप्लीकेशन Bernoulli's equation का, जिसको हम लोग क्या, कौन सा मीटर कहते हैं, Venturimeter कहते हैं। क्या कहते हैं, Venturimeter. अब देखो एक एप्लीकेशन और आ जाता है, बढ़िया एप्लीकेशन, एक एप्लीकेशन और आ जाता है अपने पास जिसको कहते हैं Speed of efflux निकालना। Speed of efflux, ये भी किसका एप्लीकेशन है, ये भी किसका एप्लीकेशन है, Bernoulli's equation का क्या है एप्लीकेशन है, Speed of efflux निकालना। अभी हम लोग Bernoulli's equation के एप्लीकेशन कर रहे हैं। तो भाई पहला इक्वेशन, मतलब पहली एप्लीकेशन तो क्या थी अपने पास, Venturimeter. दूसरी क्या आ गई, Speed of efflux निकालना। अब बताता हूं Speed of efflux क्या है, ठीक है। इसको टॉरिसेलीज थ्योरम भी कहते हैं, टॉरिसेलीज, टॉरिसेली में से डबल सी आ रहा है, टॉरिसेलीज देख लेना है, टॉरिसेलीज टॉरिसेलीज थ्योरम भी कहते हैं इसको। तो हमारे पास क्या है, Speed of efflux, कभी वेलोसिटी ऑफ efflux लिखा होता है, और इसी को हम लोग क्या कहते हैं, टॉरिसेलीज थ्योरम कहते हैं। तो है क्या, अपने पास समझो एक बीकर है, समझो एक कंटेनर है, उसके अंदर मैंने एक लिक्विड भर दिया। ये जो लिक्विड था बीकर में, ये एच हाइट तक भरा हुआ था, कैपिटल एच। इसका क्रॉस सेक्शन क्या है अपने पास, कुछ बीकर का क्रॉस सेक्शन क्या है, कैपिटल ए। मैंने क्या किया, इस बीकर में, इस बीकर में इसकी टॉप सरफेस से एच डेप्थ नीचे, कि टॉप सरफेस से एच डेप्थ नीचे एक क्या कर दिया, होल कर दिया। क्या कर दिया, होल, यानी कि छेद कर दिया मैंने एक, ऐसे होल कर दिया। उसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कितना है, स्मॉल ए। स्मॉल ए किसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है, area of cross section of hole बोल लो बेटा, इसको ऑरिफिस भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ऑरिफिस, ठीक है ना। सवाल में कभी भी ऑरिफिस वर्ड भी लिखा आ सकता है, या आप होल बोल लो। इतनी चीज क्लियर है कि नहीं? तो एक अपने पास बीकर है, उसमें पानी भरा हुआ था एच हाइट तक। मैंने क्या किया, एच यानी कि स्मॉल एच डेप्थ नीचे क्या कर दिया, एक होल कर दिया, यानी कि ऑरिफिस कर दिया। तो इसमें से पानी ऐसे करके बाहर निकलेगा, धार ऐसे निकलेगी, ठीक है ना। तो बेसिकली ये जो धार निकल रही है, इसकी आपको क्या फाइंड करनी है, RAFTAAR फाइंड करनी है, कितनी RAFTAAR से धार निकल रही है, ठीक है ना। समझ लग रही बात? यही फाइंड करना है कि कितनी धार से ये RAFTAAR नहीं, इस धार की RAFTAAR क्या होगी, ठीक है। अपने को डेंसिटी कितनी दे रखी है, रो दे रखी है। देखो इस टाइप के सवाल को हम लोग कैसे टैकल करते हैं, क्या लगाएंगे इसके अंदर, Bernoulli's equation ही लगाएंगे। क्या लगाएंगे, Bernoulli's equation ही लगाएंगे। कैसे लगा सकते हैं, बहुत आसान है। देखो आप कोई भी दो पॉइंट मान लो, एक पॉइंट सर आपने ये ले लिया तो फर्स्ट पॉइंट बोल दो, और एक पॉइंट आपने जस्ट आउटसाइड ले लिया, जस्ट आउटसाइड, जस्ट आउटसाइड, तो ये पॉइंट हो गया आपके पास। एक पॉइंट आपने क्या लिया, जस्ट आउटसाइड ले लिया पॉइंट टू, जस्ट आउटसाइड ले लिया आपने पॉइंट टू, यानी कि होल के जस्ट आउटसाइड, होल के जस्ट आउटसाइड। बेटा अगर होल के जस्ट आउटसाइड है तो आउटसाइड, तो यहां पे प्रेशर कितना होगा सर, इस पॉइंट पे प्रेशर कितना होगा, इस पॉइंट पे जो प्रेशर होगा वो होगा अपने पास P naught, atmospheric pressure, just outside है ना, तो इस पॉइंट टू पर प्रेशर क्या होगा, पी नॉट होगा। और ये भी क्या है, ऊपर से ओपन है, तो यहां पे भी प्रेशर कितना होगा, पी नॉट।
अगर मैं रेफरेंस लेवल इसको मान लूं, भाई पोटेंशियल एनर्जी तो रेफरेंस लेवल के हिसाब से लिखी जाती है ना, पोटेंशियल एनर्जी तो रेफरेंस लेवल के हिसाब से लिखी जाती है। आप रेफरेंस लेवल जहां मर्जी मान लो, मैंने यहां पर रेफरेंस लेवल मान लिया तो यहां पे पोटेंशियल एनर्जी मैं जीरो कंसीडर कर रहा हूं। क्या कर रहा हूं? जीरो। भाई जनरली बच्चे क्या करते हैं, ग्राउंड पे मानते हैं रेफरेंस लेवल, तो ग्राउंड पे जीरो पोटेंशियल एनर्जी करते हैं, मैंने यहां पे मान लिया, ठीक है। तो इसका मतलब इस वाले पॉइंट की कोई भी पोटेंशियल एनर्जी नहीं, तो किसकी हो सकती है सर? इसकी हो सकती है, क्योंकि ये एच हाइट अबव है। तो मैं यहां पे और यहां पर क्या लगाना चाहता हूं? Bernoulli's equation. सर ये यहां पे तो पानी वी की वेलोसिटी से निकल रहा है, क्या ये वाला पानी किसी वेलोसिटी से नीचे नहीं आ रहा होगा? ये भी आ रहा होगा। मान लेते हैं ये पॉइंट आ रहा होगा किसी वेलोसिटी वी डैश से। दिस इज क्लियर है कि नहीं? तो देखो यहां पर, यहां पर देखो Bernoulli's equation लगा रहा हूं मैं। यहां पर प्रेशर कितना है सर? पी नॉट है, plus half rho V dash का स्क्वायर, ठीक है ना। इस बार ये कितनी हाइट ऊपर है सर? रेफरेंस लेवल से सर एच हाइट ऊपर है। इस बार ये पॉइंट और ये पॉइंट सेम लेवल पे थोड़ी ना है, एच हाइट ऊपर है, रेफरेंस लेवल मैंने इसी को मान रखा है। तो पोटेंशियल एनर्जी कितनी होगी? रो जी एच, ठीक है ना, पोटेंशियल एनर्जी पर वॉल्यूम यही तो होगा, rho g H equals to P two. P two कितना है सर? इस पॉइंट पे प्रेशर कितना है? P naught plus half rho V two का स्क्वायर। वी टू कितना है सर? वी ही है, हाफ रो वी टू का स्क्वायर वी ही है, plus rho g H two. Sir इसी को मैंने रेफरेंस लेवल मान रखा तो इसकी पोटेंशियल एनर्जी जीरो। इतनी क्लियर है। अब देखो भाई साहब, पी नॉट से पी नॉट कट गया, पी नॉट से पी नॉट कट गया, rho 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 cancel out हो गए। तो यहां से अगर आप देखोगे, यहां से अगर आप देखोगे तो जो v का स्क्वायर आ रहा है वो आ रहा है v डैश का स्क्वायर बटा two plus g h two two. भाई साहब यही तो आ रहा है। V का स्क्वायर कितना आ रहा है? V डैश का square by two plus two g h. अब आपको सबको पता है, आपको सबको पता है ये क्या आ गया, जाओ, आप सबको पता है कि भाई ये जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है होल का ये बहुत छोटा है, जो ए है ना बहुत बहुत छोटा है किससे? कैपिटल ए से। कैपिटल ए क्या है? कैपिटल ए है अपने पास area of beaker, area of beaker, area of cross section of beaker, area of cross section of beaker, beaker के क्रॉस सेक्शन का एरिया है। और स्मॉल ए क्या है? Area of cross section of hole या ऑरिफिस बोल लो। तो जो ए है वो बहुत छोटा है कैपिटल ए से। अगर ये क्या है, बहुत छोटा है, स्मॉल ए बहुत छोटा है कैपिटल ए से, तो ये जो वेलोसिटी है v, वो v डैश से बहुत ज्यादा होगी।
ठीक है ना। जितना छोटा एरिया उतनी ही ज्यादा वेलोसिटी। जो v होगी वो बहुत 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 ज्यादा होगी किससे, v डैश से, ठीक है ना। इतनी चीज क्लियर है कि नहीं? तो मैं एक तरह से v डैश क्या है, बहुत कम होगी, नेग्लिजिबल, उसका स्क्वायर करोगे और खत्म। भाई कोई छोटी चीज का स्क्वायर करो तो और खत्म हो जाती ना। पॉइंट टू का स्क्वायर करो क्या आता है, पॉइंट जीरो फोर, और छोटा हो जाता। बाय टू कर दिया तो तुमने मार ही दिया, खत्म, इसको हटा ही दो, नेग्लिजिबल ही है, जीरो कर दो, नेग्लिजिबल ही है। तो भाई साहब यहां से अगर आप देखोगे अपने पास जो v2 आ गया, या बोलो सॉरी v2 नहीं, जो अपने पास v आ गया वो कितना आ गया, अंडर रूट टू एच, ये तो आ गया अपने पास, देखो डेरिवेशन आ गई। तो जो वेलोसिटी ऑफ एफ्लक्स आई, वेलोसिटी ऑफ एफ्लक्स आई वो कितनी आई, root two G H. Velocity of efflux कितनी आई, रूट टू जी एच। समझ लग रही है बात? यानी कि कितनी रफ्तार से निकल रहा है, यहां से जो धार निकल रही है तो कितनी रफ्तार है, रूट टू जी एच। कितनी रफ्तार है, रूट टू जी एच। एच कौन सा वाला है, ये टोटल हाइट है क्या? नहीं। एच कौन सी हाइट है, टॉप से, ओपन सरफेस से जहां पर होल बना हुआ है वहां तक का डेप्थ है अपने पास एच। एच क्या है, ओपन सरफेस से, एच क्या है, ओपन सरफेस से जहां पर होल बना हुआ वहां तक। इतनी चीज क्लियर है कि नहीं? तो v is equal to root two G H ही क्या है अपने पास, इसको कहते हैं हम लोग Speed of efflux. इसी को क्या कहते हैं हम लोग, Speed of efflux कहते हैं कि कितनी तेजी से अपने पास जो धार है वो निकल रही है। इतनी चीज क्लियर है कि नहीं? अब इसी में छोटी छोटी बातें और कर लेते हैं, जैसे कि अपने पास ये बीकर था, हमने को पता चला कि अगर इस बीकर में अपने पास किसी पर्टिकुलर हाइट तक का क्या भरा हुआ है, एच हाइट तक का भरा हुआ अपने पास, ठीक है ना, लिक्विड भरा हुआ है। आपने क्या किया, यहां पर होल कर दिया, ठीक है ना, स्मॉल एच डेप्थ नीचे, तो यहां से जो धार निकलेगी उसकी रफ्तार कितनी होगी सर, ये होगी रूट टू जी एच, होगी कि नहीं होगी? और ये ऐसे करके आएगी, जमीन पे गिरेगी आगे। आपसे पूछा जा रहा है कि ये जो रफ्तार है वो तो हम लोगों ने निकाल ली कि सर कितनी तेजी से पानी निकल रहा होगा बाहर यहां से, रूट टू जी एच की तेजी से पानी निकल रहा होगा, यानी कि जो होल है या बोलो ऑरिफिस है वहां से जो लिक्विड निकल रहा होगा बाहर वो रूट टू जी एच की रफ्तार से निकल रहा होगा। और एच भी पता है हमको सर, ऊपर से लेना है, ठीक है ना, एच कहां से लेना है, ऊपर से। इतनी चीज क्लियर है कि नहीं? आपसे पूछा जाए कि सर जो धार है वो कितनी रफ्तार से निकल रही है सर, रूट टू जी एच से, तो ये बॉटम को हिट करने में कितना टाइम लगेगी, यानी कि यहां पर कितने टाइम में हिट करेगी आके। समझो टी इक्वल टू जीरो पर निकलना शुरू हुआ, ठीक है ना, तो यहां से लेकर यहां तक पहुंचने में कितना टाइम लगेगा, यहां से लेकर यहां तक पहुंचने में कितना टाइम लगेगा। बिल्कुल वैसे सवाल हो गया सर कि अगर अपने पास क्या होता था, अगर आपने प्रोजेक्टाइल मोशन किया हुआ है, अगर हम लोग क्या करते थे, एच हाइट की बिल्डिंग से, एच हाइट की बिल्डिंग से एक बॉल को ऐसे फेंक देते थे यू की वेलोसिटी से, तो आपसे पूछा जाता था कि बॉल बॉटम पर कितने टाइम में पहुंचेगी, ये टाइम पूछते थे आपसे। आप t is equal to zero पर, t is equal to zero पर एक बॉल को फेंक दो ऐसे हॉरिजॉन्टली, ठीक है, t is equal to zero पर आप बॉल को फेंक दो हॉरिजॉन्टली, कितनी रफ्तार से, यू की रफ्तार से। तो पूछते थे कितने टाइम में हिट करेगी, तो आंसर कितना आता था, ये आता था under root two H by G, भाई यू पे तो डिपेंड ही नहीं करता था। तो यहां पर भी जो अपने पास टाइम आएगा वो कितना आएगा, अंडर रूट टू। अब यहां पर कौन सा एच लेंगे, नीचे तो जी आएगा ही, यहां पे एच कौन सा लेंगे, कौन सा एच आएगा सर, ये होता था बॉटम से बॉल तक का हाइट, तो यहां पर भी बॉटम से यहां तक का हाइट लेंगे, तो बॉटम से यहां तक का जो हाइट आएगा वो कितना आ जाएगा, टोटल हाइट एच है, ये स्मॉल एच है, ये हो जाएगा एच माइनस। तो यहां पर जो हम लोग पुट करेंगे, ठीक है ना, वो क्या पुट करेंगे, h minus h. This is the answer, this is the answer. ये टाइम लगेगा, ठीक है भाई साहब, इतना टाइम लगेगा ये धार को जमीन तक पहुंचने में, इतना टाइम लग रहा होगा। यानी कि धार में कोई भी एक फ्लूइड पार्टिकल है, समझो ये वाला फ्लूइड पार्टिकल है, ठीक है, इसको बॉल की तरह समझ लो, तो बॉल की तरह समझ लो। तो यहां से छूटा कितनी रफ्तार से, रूट टू जी एस, तो ये आ रहा है, ये आ रहा है, ये आ रहा फ्लूइड पार्टिकल, ऐसे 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 ऐसे, तो जमीन तक पहुंचने में कितना टाइम लगेगा, under root two capital H minus small H divided by. अब एक चीज और पूछी जाती है, क्या सर कितनी दूरी पर गिर रहा है, यानी रेंज, रेंज पूछी जाती है, सर कितनी दूरी पर गिर रहा है, बीकर से कितनी दूरी पर गिर रहा है। तो रेंज भी आप निकाल सकते हो, रेंज भी आप निकाल सकते हो। रेंज क्या होती थी अगर आपको याद हो तो रेंज होती थी यू इंटू टाइम। अरे भाई साहब कितनी स्पीड से फेंक रहे हैं, यू इंटू कितना टाइम लगा उसको यहां तक पहुंचने में। भाई साहब यहां से यहां तक पहुंचने में तो कितना टाइम लगा, ठीक है ना, यू इंटू टी हो जाती थी रेंज। तो यहां पर जो रेंज आ जाएगी वो कितना हो जाएगा, कितनी स्पीड से फेंक रहे हैं सर, रूट टू जी एस से फेंक रहे हैं, कितना टाइम लगा सर, इतना टाइम लगा, under root two capital H minus small H by G. तो जी से जी कट गया, रूट टू रूट टू बाहर टू आ गया, तो two into under root of under root of h into capital H minus. This is the answer, this is the answer. इतना क्या है अपने को रेंज आया है। आसान है ना भाई, इतनी चीज क्लियर है, इतनी चीज क्लियर है कि नहीं? ठीक है, तो r equals to two under root of h minus. अब जल्दी से इसके ऊपर एक तो सवाल देख लेते हैं। ठीक है, सवाल में जैसे सर क्या, सवाल में क्या सर, क्या कराओगे सवाल में ऐसा? देखो सवाल है, the level of water in a tank is 5 metre high. ठीक है, पानी कितने हाइट तक डाला हुआ है? 5 मीटर की हाइट तक पानी भरा हुआ है। A hole of area 1 centimetre square is made at the bottom of the tank. यहां पर आपने बॉटम पे कर दिया, कितना एरिया? 1 सेंटीमीटर स्क्वायर का एरिया है, स्मॉल ए is made at the bottom of the tank. The rate of leakage of water from the hole is. अब पानी समझो किसी वी वेलोसिटी से निकल रहा होगा, वी क्या होगी सर? फॉर्मूला होता है अंडर रूट टू जी एच। ठीक है, यहां से लेते हैं, टॉप सरफेस से लेते हैं एच, तो सर एच तो यही हो जाएगा, एच तो यही हो जाएगा ना इस बार 5 के बराबर ही। तो वी तो कितना आ गया अपने पास, अंडर रूट टू जी एच, तो वी आ गया अंडर रूट टू इंटू जी कितना ले लेते हैं, 10 ले लेते हैं, एच कितना है अपने पास 5 मीटर है, 5 टू जो 10, ये आ गया अपने पास 10, यानी कि 10 मीटर पर सेकंड से बाहर निकल रहा होगा पानी। लेकिन हम से Speed of efflux नहीं पूछी, अपन से क्या पूछा है, रेट, किस रेट से पानी लीक कर रहा होगा। अब आपको सर रेट नहीं समझ आ रहा तो इसका मतलब क्या होगा? अबे रेट ऑफ फ्लो पूछ रहा है, अगर वो भी नहीं समझ आए तो यूनिट देख लो, मीटर क्यूब पर सेकंड, मीटर क्यूब पर सेकंड, यानी क्यू पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है, Q, discharge, rate of flow. तो क्यू क्या होता है अपने पास, ये होता है A into V, area into volume. Area क्या है, small A into V, area into velocity, volume नहीं, गलती से बोल दिया, एरिया इंटू वेलोसिटी। तो डिस्चार्ज बोल लो या रेट ऑफ फ्लो बोल लो, वॉल्यूम रेट ऑफ फ्लो बोल लो, सब एक ही चीज है, या वॉल्यूम पर सेकंड बोल लो, सब एक चीज है बेटा। डिस्चार्ज बोल लो, वॉल्यूम रेट ऑफ फ्लो बोल लो, या वॉल्यूम पर सेकंड बोल लो, सब एक ही चीज है। तो वो क्या हो जाएगा, ए इंटू वी। एरिया कितना है सर छेद का, यानी कि होल का, 1 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो इसको 1 सेंटीमीटर स्क्वायर को अगर करोगे मीटर क्यूब में तो कितना हो जाएगा, ten raise to power minus four metre cube into V कितना है, 10 है, तो आंसर कितना आ जाएगा, ten raise to power minus three metre cube per second. This is Q.
This is Q, this is Q. समझ लग रही है बात? Discharge ten raise to power minus three metre cube per second. अब वैसे ही एक क्वेश्चन और, figure shows two holes in a white tank containing a liquid in the common, ठीक है ना, the water streams coming out of these holes strike the ground at the same point. क्या दे रखा है कि दोनों से जो धार निकल रही है वो सेम पॉइंट पर क्या कर रही है, स्ट्राइक कर रही है, यानी कि दोनों की रेंज क्या है, सेम है, same range. The height of the liquid column is, ये पूछा है कि ये कितना होगा। अब देखो एक अपने को हाइट दे रखी है कितनी, एक जो होल है वो कितनी हाइट पर है, फोर सेंटीमीटर, ये समझो एच वन है, और जो एक होल है वो कितनी हाइट पर है, सिक्स सेंटीमीटर। एच वन है अपने पास फोर सेंटीमीटर पर, एच टू है अपने पास सिक्स सेंटीमीटर पर। अपन से पूछा है टोटल हाइट कितनी होगी, तो कुछ नहीं, दोनों की रेंज सेम कर दो भाई साहब। रेंज क्या होती है सर, रेंज होती है two under root of H into H minus H, ठीक है, दोनों की रेंज सेम कर दो। तो सर पहले वाले की रेंज क्या हो जाएगी, two under root of H one into H minus H one, दूसरे वाले की क्या हो जाएगी, two under root of S two into H minus H two. Two under root two under root cancel out हो जाएंगे, तो देखो क्या आ रहा है अपने पास, H one into H minus H one is equal to S two into H minus H two. इतनी चीज क्लियर है? तो भाई साहब एच वन की वैल्यू कितनी है, चार है, ठीक है ना, एच माइनस चार is equal to S two कितना आ जाएगा, छह इंटू एच माइनस छह, ये आ जाएगा four H minus sixteen is equal to six H minus thirty six, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा अपने पास, बीस, तो एच की वैल्यू कितनी आ जाएगी, दस सेंटीमीटर। एच कितना आ गया, दस सेंटीमीटर। बहुत सिंपल तरीके से आ गया भाई साहब, एच कितना आ गया, दस सेंटीमीटर। बेटा एक और सिंपल तरीका है इसका, एक और सिंपल तरीका, ट्रिक है। जब भी बेटा अपने पास इस टाइप का क्वेश्चन आए, जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आए, ठीक है, जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आए, एक एच वन हाइट पे छेद है, ठीक है ना, और एक एच टू हाइट पे छेद है, यानी कि एच टू डेप्थ पर छेद है, एक एच वन डेप्थ पर छेद है, एक एच टू डेप्थ पर छेद है, लेकिन दोनों की जो रेंज है वो क्या है, सेम है। तो जो हाइट होती है, जो हाइट होती है वो पता क्या होती है, simple H one plus H two. तो भाई साहब H one plus H two, आपको फील भी आ रही होगी भाई साहब, छह प्लस चार दस ही तो होना चाहिए, आपको लग रहा होगा अंदर से। बेटा ऐसा लगने से नहीं है, ये कायदे से देखा गया है, H one plus H two ही आती है, यानी छह प्लस चार दस। तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग और क्वेश्चन भी करेंगे। और जो मैंने पिछली क्लास में डाउट वाले क्वेश्चन दिए थे, मैंने आपके ऑप्शंस देखे, ठीक है ना, आपके जो कमेंट्स में ऑप्शंस देखे, मैंने देखा कि काफी बच्चों ने सही किया लेकिन काफी बच्चों का गलत भी है। तो जो मैंने आपको वो आइस वाला क्वेश्चन दिया था, मेल्ट वाला, ठीक है ना, तो आप एक और बार ट्राई करना, आप काफी करीब में हो। मैं और भी देखना चाहता हूं कि आप कैसे कमेंट्स कर रहे हो, मैं देखना चाहता हूं कि आप कितना समझ रहे हो, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में उन सबको मैं क्या करूंगा, डिस्कस करूंगा, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, बाकी मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, इसी को आगे कंटिन्यू करेंगे एप्लीकेशंस को और अपने चैप्टर को आगे बढ़ाएंगे। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, ठीक है। बाय बाय, थैंक यू। और ये लो सितारे, ठीक है ना।